Speed of sound किसी भी मीडियम में अपने पास जो होता है वो दो चीजों पर डिपेंड करता है, एक तो उस मीडियम की इलास्टिसिटी पर, दूसरा उस मीडियम की डेंसिटी पर। जो साउंड है, ठीक है ना, वो एयर में आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल नहीं करता। तो सर फिर किसके अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है? चाहे आप प्रेशर को इंक्रीज करो चाहे डिक्रीज करो, उससे Speed of Sound पे कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। जब डिस्प्लेसमेंट जीरो होती है, यानी कि पार्टिकल मीन पोजीशन पर होता है, तो अपने पास कंप्रेशन भी हो सकती है और रेयरफ्रैक्शन भी।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मेरा नाम है पवन और आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस RAFTAAR सीरीज के एक और धमाकेदार से lecture में, जो कि है अपने पास Wave Motion का lecture नंबर 4। बच्चों, इससे पहले वाले lecture में यानी कि lecture 3 में हम लोगों ने स्टेशनरी वेव्स यानी कि स्टैंडिंग वेव्स के बारे में चर्चा करी थी। हम लोगों ने यह भी देखा था कि अगर एक स्ट्रिंग के ऊपर स्टेशनरी वेव बनाई जाए तो उसमें दो कंडीशंस हम लोग देख रहे थे। एक थी अपने पास बोथ एंड फिक्स्ड वाली, एक थी अपने पास one end fixed and one end free. तो हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट टाइप की फ्रीक्वेंसीज देखी थी, हार्मोनिक्स देखे थे, ओवरटोन की भी बात की थी और एंड में कुछ सवाल किए थे। आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग बेसिकली अपना सारा का सारा ध्यान Longitudinal वेव्स के ऊपर रखने वाले हैं। तो साउंड भी क्या है अपने पास, एक Longitudinal wave है। तो सबसे पहले हम लोग जो बात करेंगे वो करेंगे Speed of Sound की, कि sir Speed of Sound air में क्या होती है, लिक्विड में क्या होती है, सॉलिड्स में क्या होती है, तो हम लोग इस बारे में बात करेंगे। दूसरा, Longitudinal wave की इक्वेशन क्या कैसे दिखाई पड़ती है, और तीसरी चीज आती है Organ Pipes. अगर आप लोगों को स्टेशनरी वेव स्ट्रिंग पर समझ आ गई है, उसके दोनों के समझ आ गए हैं, बोथ एंड फिक्स्ड या वन एंड फिक्स्ड और फ्री, तो आपको Organ Pipes तो ऐसा लगेगा अरे सर जी ये तो लल्लू था एकदम। चलो बेटा, सबसे पहले बात करते हैं Speed of Sound की। किसकी बात करते हैं? Speed of Sound की, ठीक है। अब Speed of Sound की अगर बात करी जाए तो Speed of Sound किसी भी मीडियम में, Speed of Sound किसी भी मीडियम में अपने पास जो होता है वो दो चीजों पर डिपेंड करता है। एक तो उस मीडियम की इलास्टिसिटी पर, दूसरा उस मीडियम की डेंसिटी पर। तो जो Speed of Sound होती है यानी कि v is equal to under root of E divided by rho. Rho क्या है? डेंसिटी। E क्या है? इलास्टिसिटी। E है elasticity of the medium, elasticity of the medium. अब मीडियम कुछ भी हो सकता है अपने पास, सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। और रो क्या होता है अपने पास? Density of the medium, density of the medium. समझ लग रही है बात आपको?
तो ई क्या है अपने पास? Elasticity of the medium. Rho क्या है अपने पास? डेंसिटी ऑफ द मीडियम, ठीक है। तो जो Speed of Sound है वो दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है अपने पास, ठीक है। अब हम लोग क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं सर। अगर मैं बात करूं किसकी, अगर मैं बात करूं सॉलिड्स की, तो सॉलिड्स के लिए सर ई की वैल्यू किसके बराबर हो जाती है? सर वाई के बराबर। वाई क्या है? Young's modulus of elasticity. Y क्या है अपने पास? Young's modulus of elasticity. बेटा आसान आसान सी चीजें हैं और आती हैं पेपर में, ठीक है ना। यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है अपने पास। तो भाई साहब फॉर्मूला क्या बन गया? V equals to under root Y by rho. Simple. अगर आपने सॉलिड्स में देखना है Speed of Sound, तो Speed of Sound solids के केस में अपने पास क्या आएगा? ई की जो वैल्यू आ जाएगी वो वाई हो जाएगा, यानी कि यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। समझ लग रही बात? तो ये तो बात करी हम लोगों ने किसकी? सॉलिड्स की। लेकिन अगर मैं बात करूं लिक्विड्स और गैसेस की, अगर मैं बात करूं लिक्विड्स और गैसेस की, या बोल लो फ्लूइड्स की बात करूं, फ्लूइड्स क्या होते हैं? हर वो चीज जो कि फ्लो कर सकती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? फ्लूइड्स कहते हैं, ठीक है। तो लिक्विड्स और गैसेस क्या है? फ्लूइड्स ही हो गए। तो अगर मैं फ्लूइड्स की बात करूं, ठीक है ना, यानी कि लिक्विड्स और गैसेस की बात करूं, लिक्विड और गैसेस की अगर मैं बात करूं तो उनमें क्या होगा सर? Speed of Sound. तो उनमें जो Speed of Sound आएगी वो आ जाएगी अपने पास। ऊपर तो क्या होता है सर? ई। ई क्या होता है? Elasticity of the medium. तो यहां पर ई क्या लेंगे? जैसे सॉलिड्स के केस में वाई ले लिया था ई को, लिक्विड और गैसेस के केस में ई को क्या लेंगे? तो बेटा लिक्विड और गैसेस के केस में हम लोग ई को लेते हैं बी। अब सर बी क्या है? बी है अपने पास bulk modulus of elasticity. B क्या है अपने पास? Bulk modulus of elasticity. तो फॉर्मूला बन गया अपने पास बी बाय रो। सिंपल बेटा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो अपने को ये वाली चीज ध्यान में रखनी है, अपने को ये वाली चीज ध्यान में रखनी है। V क्या हो गया अपने पास? Under root B by rho. B क्या है अपने पास? B है अपने पास bulk modulus of, bulk modulus of elasticity, bulk modulus of elasticity. इतनी चीज क्लियर है अपने पास? B है अपने पास बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो अपने को ध्यान में रखना है कि अपने पास जो Speed of Sound है वो सॉलिड्स में क्या होती है? Under root Y by rho. Y क्या है अपने पास? Young's modulus of elasticity. Rho क्या है? डेंसिटी ऑफ द सॉलिड्स, ठीक है।
लिक्विड या गैसेस कुछ भी हो, यानी कि फ्लूइड्स की बात कर रहे हैं, उतने टाइम जो Speed of Sound होती है वो होती है under root B by rho. B क्या है अपने पास? Bulk modulus of elasticity. Rho क्या है? डेंसिटी, ठीक है। अगर आप लिक्विड्स में बात कर रहे हो तो लिक्विड की डेंसिटी ले लेना, अगर आप गैस की बात कर रहे हो तो गैस की डेंसिटी ले लेना। तो उम्मीद है आप लोगों को इतनी चीज समझ आई होगी क्या बोला मैंने, ठीक है ना बेटा। अब देखो अब क्या आएगा अपने पास सर, अगर मैं बात करूं साउंड की, Speed of Sound एयर में, एयर में क्या है सर? गैसेस है, तो मैं Speed of Sound को क्या लिखूंगा सर? Speed of Sound हो जाएगी under root B by rho, under root B by rho. Speed of sound in air, air में तो गैसेस है, तो Speed of Sound in air क्या हो जाएगी अपने पास? Under root B by rho. B क्या है अपने पास? Bulk modulus of elasticity. अब भाई साहब Speed of Sound एयर में है कितनी, एयर में है कितनी सर? सबसे पहले डेंसिटी की बात कर लेते हैं एयर की। एयर की डेंसिटी कितनी है सर? 1.29 केजी पर मीटर क्यूब। भाई साहब बहुत हल्की है, ठीक है ना, डेंसिटी कुछ खास ज्यादा नहीं है एयर की, ठीक है, 1.29 केजी पर मीटर क्यूब। फिर, फिर बात करी जाए B, bulk modulus of elasticity कि sir bulk modulus of elasticity क्या होगा। अब देखो न्यूटन साहब जो थे उन्होंने क्या किया, ये बोला, न्यूटन जो साहब थे अपने पास, बेटा न्यूटन ने यहां पर भी अपना योगदान दिया है, वो बात अलग है गलत हो गया था। कैसे गलत हो गया था देखो, न्यूटन ने क्या बोला कि भाई जो अपने पास साउंड है वो एयर में जब ट्रेवल करता है तो आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है। किस प्रोसेस के अकॉर्डिंग? आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। वो क्या कर रहे थे, वो Speed of Sound in air निकालना चाहते थे। तो उन्होंने क्या बोला कि जो अपने पास साउंड है वो एयर में आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है, ठीक है ना, आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग, आइसोथर्मल प्रोसेस यानी कि अपने पास temperature क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, यानी कि जब साउंड ट्रेवल कर रहा होता है एयर में तो जो temperature है वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है। तो भाई साहब बी तो क्या है अपने पास, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ये होता है ना अपने पास, बी तो क्या होता है अपने पास, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, इतना पता है। तो याद करो मैंने आपको, मैंने आपको करवाया था थर्मोडायनेमिक्स में कि अगर अपने पास आइसोथर्मल प्रोसेस है तो उसका बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है सर, उसका बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होता है पी, यानी प्रेशर के इक्वल।
Bulk modulus of elasticity किसके बराबर होता है सर? पी के बराबर। पी क्या है अपने पास? प्रेशर। पी क्या है? प्रेशर, ठीक है ना। तो सर पी किसका प्रेशर? अरे ऑब्वियस सी बात है, जो गैसेस हैं अपने पास एयर में उन्हीं का प्रेशर। समझ लग रही बात? पी क्या है अपने पास यहां पर? प्रेशर है। तो bulk modulus of elasticity isothermal process के केस में क्या होता है? पी के बराबर, यानी प्रेशर के बराबर, ठीक है ना। और जो अगर मैं एटमॉस्फेयर की बात करूं, अगर मैं एटमॉस्फेयर की बात करूं तो एटमॉस्फेयर में क्या है अपने पास? गैसेस हैं। एयर में क्या है अपने पास? गैसेस हैं। तो हम लोग जो एयर का जो प्रेशर लेते हैं वो क्या लेते हैं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहां से जब निकालने की कोशिश करी गई V equals to under root P by rho, तो B को क्या डाल दिया गया sir? P, P by rho. अब यहां पे ये जो P है यानी कि जो प्रेशर है, ये बेसिकली कौन सा वाला प्रेशर है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर है अपने पास, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, यानी P तो क्या है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर है भाई, P ATM atmospheric pressure. और रो क्या है? डेंसिटी ऑफ एयर है। तो जब ये सब देखा गया डाल के, अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है सर? वन एटीएम होता है। अगर मैं न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में देखूं तो कितना हो जाएगा? Ten raise to power five newton per metre square, ठीक है ना, divided by density of air कितनी है सर? 1.29। तो यहां से जब देखा गया तो जो अप्रोक्सीमेटली आ रही थी स्पीड वो आ रही थी 280 metre per second. Speed of sound जो आ रही थी वो आ रही थी कितनी? 280 मीटर पर सेकंड। न्यूटन ने क्या बोला था कि भाई साहब जो साउंड ट्रेवल करता है एयर में वो आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है, यानी temperature कांस्टेंट रहता है। तो जो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी हो जाएगा वो हो जाएगा प्रेशर के बराबर। अब एयर का प्रेशर क्या होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। वन एटीएम लिख दो या ten raise to power five newton per metre square लिख दो, ठीक है ना। तो ten raise to power five divided by one point two nine, तो ये आंसर आ रहा है टू पॉइंट एट जीरो। लेकिन ये आंसर क्या है? गलत है। ये आंसर क्या है? गलत है। सर क्यों गलत है? क्योंकि देखा गया गया जो Speed of Sound होती है ना अपने पास एयर में, वो करीब करीब 330 के करीब आती है, ठीक है ना, 330 के करीब, यानी 325 से लेकर 335 के बीच में वेरी कर रही होती है। 325 मीटर पर सेकंड से लेकर 335 मीटर पर सेकंड के बीच में वेरी कर रही होती है। इस हिसाब से ये तो भाई अच्छी खासी दूर है यार, 280 तो कतई गलत है, 280 तो कतई गलत है। तो इसका मतलब जो साउंड है, जो साउंड है, ठीक है ना, वो एयर में आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल नहीं करता। तो सर फिर किसके अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है? फिर देखो बेटा, एक साइंटिस्ट थे लैप्लास, उन्होंने करेक्शन दिया था, न्यूटन को करेक्ट किया था। लैपलास ने क्या बोला था कि जो साउंड ट्रेवल करता है, जो साउंड ट्रेवल करता है अपने पास एयर में, वो किस प्रोसेस के अकॉर्डिंग करता है? According to adiabatic, adiabatic process के अकॉर्डिंग करता है, यानी कि कोई भी हीट का एक्सचेंज नहीं होता है, यानी कि कोई भी हीट का एक्सचेंज नहीं होता। जब साउंड ट्रेवल कर रहा होता है एयर में तो कोई भी हीट का एक्सचेंज नहीं होता है। तो आइडियाबैटिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी आता था वो क्या आता था? याद करो, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस में करवाया था। जब मैंने थर्मोडायनेमिक प्रोसेस करवाए थे आपको तो उसमें आइडियाबैटिक प्रोसेस था। तो आइडियाबैटिक प्रोसेस में मैंने आपको करवाया था बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता था आइडियाबैटिक प्रोसेस का, वो होता था gamma times P, gamma times P. Gamma तो क्या था अपने पास, वही PV raise to power gamma वाला गामा, यानी CP by CV, CP by CV, वही वाला। पी तो प्रेशर अपने पास, ठीक है। तो इन्होंने जब बोला कि सर बी को अपने को क्या लेना है, गामा पी, तो यहां से जब देखा बी को तो ले लिया क्या, gamma P divided by density of air. P तो क्या है, प्रेशर, क्योंकि एयर में देख रहे हैं तो atmospheric pressure, P ATM, atmospheric pressure. तो जब यहां पर वैल्यूज डाली गई, सर गामा की वैल्यू क्या डालेंगे? अब एक चीज बताओ, एयर में सबसे ज्यादा क्या है अपने पास? नाइट्रोजन। उसके बाद क्या है अपने पास? ऑक्सीजन। अब नाइट्रोजन ऑक्सीजन दोनों की दोनों डायटोमिक गैसेस हैं, दोनों की दोनों क्या है? डायटोमिक गैसेस हैं। तो डायटोमिक गैसेस के लिए जो गामा की जो वैल्यू होती थी वो कितनी होती थी? गामा होता किसके बराबर था? One plus two by F. F क्या होता था? डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है ना। अब एयर में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, दोनों के दोनों डायटोमिक है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी हो जाएगी सर? फाइव। तो अपने पास वो गामा हो जाएगी एयर के लिए, वो क्या हो जाएगी? One plus two by five, यानी कि सेवन बाय फाइव, यानी कि पॉइंट फोर। तो जो गामा एयर हो जाएगा अपने पास वो कितना हो जाएगा? Point four. एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है सर? ये है अपने पास ten raise to power five newton per metre square, ठीक है ना, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या बोल लो वन एटीएम। एयर की क्या है अपने पास sir? Density. Density of air क्या है अपने पास सर? डेंसिटी ऑफ एयर क्या है? सॉरी ये पॉइंट फोर नहीं, वन पॉइंट फोर होगा, ये आएगा अपने पास one point four. Seven by five क्या होगा अपने पास? वन पॉइंट फोर, ठीक है, वन पॉइंट फोर। अब डेंसिटी ऑफ एयर क्या है सर अपने पास? डेंसिटी ऑफ एयर है अपने पास वन पॉइंट टू नाइन, 1.29। इधर से जो आंसर निकल के आया, इधर से जो आंसर निकल के आया वो अप्रोक्सीमेटली आ रहा था 330 मीटर पर सेकंड के करीब। कितना? 330 मीटर पर सेकंड। यानी कि ये जो है अपने पास, ये जो स्पीड आ रही है, ये क्या है अपने पास? Speed of sound एयर के करीब करीब है। यानी कि इसी स्पीड से जो साउंड है वो एयर में क्या करता है अपने पास? ट्रेवल करता है। तो इसका मतलब हमको क्या समझ आया कि जो न्यूटन ने कहा था कि जो साउंड है एयर में ट्रेवल करता है आइसोथर्मल प्रोसेस के अकॉर्डिंग, वो गलत है। सही किसका है? लैप्लास का है। लैप्लास ने क्या बोला था कि जो साउंड ट्रेवल करता है एयर में वो किस प्रोसेस के अकॉर्डिंग ट्रेवल करता है सर? एडियाबैटिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग करता है। तो इस चीज का ध्यान रखना, समझ लग रही है? तो एडियाबैटिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग बी की वैल्यू गामा पी होगी। गामा कितना हो गया सर? सेवन बाई फाइव हो गया एयर का, जो कि 1.4 होता है, ठीक है। गामा की वैल्यू डाल दी 1.4, एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर डाल दिया हम लोगों ने टेन इज टू पर फाइव, ठीक है ना। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है अपने पास? पी एटीएम, वन एटीएम के इक्वल होता है, या बोलो टेन इज टू पर फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आपने वैल्यू पुट कर दी। डेंसिटी ऑफ एयर डाल दी 1.29 केजी पर मीटर क्यूब, तो वहाँ से जो आंसर आ रहा है 330 मीटर पर सेकेंड आ रहा है, जो कि लगभग लगभग होती है speed of sound in air. समझ लग रही है बात? ठीक है, चलो। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो Speed of Sound है, sound in gases, basically air में भी तो क्या है, गैसेस ही है, तो वो क्या आ गई अपने पास? Under root B by rho. और बी क्या हो गया? बी आएगा अपने पास एडियाबैटिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग, ना कि आइसोथर्मल के अकॉर्डिंग, तो आ जाएगा gamma times P divided by rho. समझ लग रही है बात? इतनी चीज क्लियर है? समझ लग रही है बात? अब देखो, अब अगर आपको याद हो तो सर हमारे पास क्या होता था, आपको याद हो थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में, तो मैंने आपको एक रिलेशन कराया था, P is equal to rho R T by M naught. Pressure, density और मॉलिक्यूलर मास में एक रिलेशन था अपने पास, P equals to rho R T by M naught. तो यहाँ से P by रो की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर? ये आ जाएगी R T by M naught. तो भाई साहब अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो यहाँ से अपने पास एक रिलेशन और निकल के आएगा कि भाई साहब आप P by रो को क्या लिख सकते हो, P by रो को क्या लिख सकते हो आप, R T by M naught. यानी कि अगर आप P by रो को आप R T by M naught लिख सकते हो तो यही अपने पास क्या बन जाएगा, under root gamma P by rho को क्या लिख सकते हो, R T by M naught. भाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट सवाल आता है इस पे।
ध्यान रखना। तो याद रखना जो Speed of Sound होती है गैसेस में वो किस प्रोसेस के अकॉर्डिंग निकालते हैं हम लोग? सर वो निकालते हैं हम लोग आइडियाबैटिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग, यानी कि बी की value gamma P by rho, P by rho की value R T by M naught, M naught क्या है अपने पास? मॉलिक्यूलर मास, या बोल लो मोलर मास, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें? बाकी आपको आर तो पता ही है, टी क्या है अपने पास? temperature है। याद रखना temperature should be in, temperature किसमें होना चाहिए? केल्विन में होना चाहिए। temperature किसमें होना चाहिए? हमेशा केल्विन में होना चाहिए। हम लोग एब्सोल्यूट temperature लेते हैं, यानी temperature किसमें होना चाहिए अपने पास? केल्विन में होना चाहिए। ये temperature क्या है अपने पास? एब्सोल्यूट है, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है। तो अगर आप एक चीज को नोटिस करो, एक चीज को नोटिस करो, जो Speed of Sound है, जो Speed of Sound है वो किस पे डिपेंड कर रही है एक पर्टिकुलर गैस के लिए? फॉर एग्जांपल अगर एक पर्टिकुलर गैस है अपने पास, समझो हाइड्रोजन ही है अपने पास, तो हाइड्रोजन के अंदर जो Speed of Sound है वो किस पे डिपेंड करेगा? सर उसका मॉलिक्यूलर मास तो फिक्स है, गामा भी फिक्स है, आर भी फिक्स है, किस पे डिपेंड करेगा? temperature पे डिपेंड करेगा ना। यानी कि Speed of Sound is directly proportional to root of temperature, is directly proportional to root of temperature. समझ लग रही बात? For a particular gas, for a particular gas, एक पर्टिकुलर गैस के लिए, एक पर्टिकुलर गैस के लिए, फॉर अ पर्टिकुलर गैस जो Speed of Sound है, जो Speed of Sound है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है? temperature के। यानी temperature को अगर आप इंक्रीज करोगे तो Speed of Sound क्या करेगी? इंक्रीज करेगी। temperature को आप डिक्रीज करोगे तो Speed of Sound क्या करेगी? डिक्रीज होगी। इसलिए बेटा कहते हैं कि गर्मियों में जब temperature बढ़ जाता है तो जो साउंड है वो तेज ट्रेवल करता है, यानी कि आप कुछ भी बोलो तो जल्दी सुनाई पड़ता है। और सर्दियों में क्या होता है? temperature डिक्रीज कर जाता है तो आप कुछ भी बोलते हो ना तो देरी से सुनाई पड़ता है, स्पीड कम हो जाती है, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है? तो यहां से मैं बोल सकता हूं एक पर्टिकुलर गैस के लिए कि V1 upon V2 is equal to root T1 by root T2। आपको इतना तो पता है ना, जो भी चीजें आपने लेनी है temperature में वो केल्विन में लेनी है। समझ लग रही है बात? तो एक पर्टिकुलर गैस के लिए मैं बोल सकता हूं कि जो स्पीड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या है अपने पास? रूट ऑफ temperature है फॉर अ पर्टिकुलर गैस, ठीक है ना। एक पर्टिकुलर गैस के लिए जो अपने पास V है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है? रूट टी है। अब देखो भाई, अब देखो जो Speed of Sound है वो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, यानी कि जो फैक्टर्स हैं जो कि Speed of Sound को अफेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। Factors affecting speed of sound, speed of sound. कौन कौन से फैक्टर Speed of Sound को इफेक्ट कर सकते हैं? सर सबसे पहला जो फैक्टर Speed of Sound को इफेक्ट कर सकता है वो क्या है? temperature. अगर मैं एयर में ही बात करूं, फॉर एग्जांपल मैं एयर में ही बात करूं तो सर temperature कर सकता है अपने को इफेक्ट, ठीक है। तो factors affecting speed of sound, तो temperature क्या कर सकता है? इफेक्ट कर सकता है अपने पास, ठीक है। तो हमको पता है कि V is directly proportional to root T, तो अगर मैं temperature को इंक्रीज करूंगा तो Speed of Sound इंक्रीज करेगी, अगर मैं temperature को डिक्रीज करूंगा तो Speed of Sound क्या करेगी? डिक्रीज होगी। समझ लग रही है बात, ठीक है। तो ये पहला फैक्टर कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है? temperature. दूसरा, इफ temperature इज कांस्टेंट, अगर temperature क्या है? कांस्टेंट है, अगर temperature कांस्टेंट है भाई साहब, then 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 change in pressure, अगर आप क्या करते हो प्रेशर में चेंज करते हो, चाहे प्रेशर को आप इंक्रीज करो चाहे आप डिक्रीज करो, चाहे आप प्रेशर को इंक्रीज करो चाहे डिक्रीज करो, उससे Speed of Sound पे कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। If temperature is constant then change in pressure won't affect the speed of sound. Speed of sound पे कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है, Speed of Sound पे कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं। अब सर ये कैसे, अभी तो आपने फॉर्मूले में लिखवाया था V equals to under root gamma P times rho. तो सर आपकी बात मेरे को समझ आती है कि अगर temperature कांस्टेंट है, एक पर्टिकुलर गैस की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, अगर temperature constant, M naught constant, gamma constant, R constant है, तो भाई Speed of Sound चेंज नहीं करेगी। temperature कांस्टेंट है तो Speed of Sound क्या है? कांस्टेंट है। लेकिन सर इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग तो देखने में लग रहा है कि अगर प्रेशर चेंज करेगी तो Speed of Sound चेंज होगी। बेटा इस फॉर्मूले में आप सिर्फ प्रेशर को देख रहे हो, अगर आप प्रेशर चेंज करोगे ना तो डेंसिटी भी क्या करेगी? चेंज होगी। डेंसिटी क्या करेगी? चेंज करेगी। अगर प्रेशर चेंज करेगा तो डेंसिटी भी चेंज करेगा, और इनकी रेशियो इस हिसाब से चेंज होंगी कि इनकी रेशियो हमेशा कांस्टेंट ही आएगी। अगर प्रेशर इंक्रीज करोगे डेंसिटी भी इंक्रीज करेगी, जितने से प्रेशर इंक्रीज किया उतने टाइम से डेंसिटी इंक्रीज कर जाती है, ठीक है ना। तो जो रेशियो आती है वो कांस्टेंट ही आती है, इसका मतलब होल चीज क्या रहती है? हमेशा कांस्टेंट रहती है, ठीक है ना। तो इसीलिए, इसीलिए अगर मैं कहता हूं कि अगर temperature कांस्टेंट है किसी एक पर्टिकुलर गैस के लिए, अगर temperature क्या है? कांस्टेंट है, तो आप प्रेशर को जितना मर्जी चेंज कर लो, डेंसिटी को जितना मर्जी चेंज कर लो, आपकी जो Speed of Sound है वो चेंज होने वाली नहीं। समझ लग रही बात? Speed of Sound में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। If temperature is constant then change in pressure won't affect the speed of sound. समझ लग रही है बात? तीसरा, तीसरा पॉइंट क्या है सर?
थर्ड पॉइंट क्या अपने पास सर? थर्ड पॉइंट है अपने पास, अगर मैं बात करूं, हमारे पास दो टाइप की एयर होती है जनरली, एक होती है ह्यूमिड एयर, एक होती है ड्राई एयर। एक होती है ह्यूमिड एयर, एक होती है ड्राई एयर। तो आपसे पूछा जाए किस एयर की डेंसिटी ज्यादा है, ह्यूमिड एयर की कि ड्राई एयर की, ह्यूमिड एयर की कि ड्राई एयर की? तो कहते हैं बेटा ड्राई एयर की जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है, ज्यादा होती है। याद रखना, density of dry air is greater than density of moist air. Moist का मतलब नमी हो, जैसे नहीं कभी ह्यूमिडिटी बढ़ जाती, नमी बढ़ जाती है, ठीक है। तो जो ह्यूमिड एयर होती है ना, उससे ड्राई एयर की डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है ना। तो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, अगर मैं कंपैरिजन करूं Speed of Sound का ड्राई एयर और ह्यूमिड एयर में, ड्राई एयर और ह्यूमिड एयर में अगर मैं Speed of Sound का कंपैरिजन करूं तो आप बता सकते हो कि Speed of Sound किसमें ज्यादा होगी? बताओ बेटा, जिसकी डेंसिटी ज्यादा होगी उसमें Speed of Sound क्या होगी, कम होगी ना, क्योंकि अपने को पता है, अपने को पता है इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग कि जो Speed of Sound है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या है, डेंसिटी है। तो जिसकी क्या होगी, डेंसिटी ज्यादा होगी, उसमें Speed of Sound क्या होगी, कम होगी। तो Speed of Sound यानी कि speed of sound in dry air, ठीक है ना, वो क्या होगी, कम होगी speed of sound in humid air. समझ लग रही है? तो यानी कि जो ह्यूमिड एयर होती है, जब यानी कि नमी होती है अपने पास, ठीक है, तब हम लोग क्या कहते हैं कि जो साउंड है वो ज्यादा तेज ट्रेवल करता है as compare to dry air. ये चीज हमेशा याद रखना। अब सर जो ह्यूमिड एयर होती है उसकी डेंसिटी कम क्यों होती है? बेटा इसका जो मेन रीजन है वो है एड्सॉर्प्शन, क्योंकि ना ह्यूमिड एयर में क्या होते हैं अपने पास वाटर के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना, हमारे पास मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं ना, पार्टिकल्स होते हैं, ड्रॉपलेट्स होते हैं। तो वहां पर क्या होता है, जितने भी अपने पास एयर की अपने पास जो गैसेज हैं या बोलो डस्ट पार्टिकल्स हैं जो भी एयर में, ठीक है, वो क्या कर रहे हैं, एड्सॉर्प्शन शो कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इसकी पूरी लंबी कहानी आपको इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपने अपना चैप्टर पढ़ा होगा सरफेस केमिस्ट्री, उसमें पढ़ा होगा ना एड्सॉर्प्शन वगैरह। नहीं यार तुमने कहां पढ़ा होगा यार, तुम तो अभी इलेवेंथ क्लास में हो, ट्वेल्थ क्लास में है सरफेस केमिस्ट्री चैप्टर, उसमें जाके आप पढ़ोगे तो उसमें आप जब जाके पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि क्यों अपने पास जो ह्यूमिड एयर है, ह्यूमिड एयर है वो लेस डेंस है किससे, ड्राई एयर से, ठीक है ना। आपको समझ आएगा, केमिस्ट्री में है आपके, ठीक है ना, सरफेस केमिस्ट्री चैप्टर, वहां पे एक टॉपिक है एड्सॉर्प्शन। तो होता क्या है अपने पास जो वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं जो कि ह्यूमिड एयर में प्रेजेंट है, मॉइस्ट एयर में जो प्रेजेंट है, वो क्या करते हैं, एड्सॉर्प्शन कर लेते हैं अपने पास जितने भी गैसेस के मॉलिक्यूल हैं, जो भी डस्ट पार्टिकल्स हैं अपने पास एयर में, ठीक है। तो उन्हीं सब रीजन के कारण अपने पास जो डेंसिटी होती है ह्यूमिड एयर की वो क्या हो जाती है अपने पास कम हो जाती है as compare to density of dry air, ठीक है। तो काफी कंसेप्चुअल है, लेकिन अपने को इतना जाना नहीं है, कोई भी काम का नहीं। अपने को बस ध्यान में रखना है कि डेंसिटी ऑफ ह्यूमिड एयर है वो क्या होती है, लेस होती है अपने पास डेंसिटी ऑफ ड्राई एयर से, इसलिए जो अपने पास स्पीड होती है ह्यूमिड एयर में साउंड की वो क्या होती है, ग्रेटर होती है। बस इससे ज्यादा अपने को नहीं जाना। समझ लग रही है बात, ठीक है बेटा। तो अपने को जो ये पॉइंट्स हैं बहुत तरीके से ध्यान रखने। एक तो सबसे पहला पॉइंट ये वाला, फिर दूसरा पॉइंट, ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट, खूब पूछा जाता है। वो क्या करते हैं, एक कांस्टेंट temperature की बात कर देंगे, प्रेशर चेंज कर देंगे वो, फिर पूछेंगे Speed of Sound, बेटा कोई फर्क नहीं पड़ेगा Speed of Sound पे, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट ये वाला अपने पास ड्राई एयर और ह्यूमिड एयर का, तो वो भी आपने कर लिया। तो ये कुछ Factors हैं जो कि अपने Speed of Sound को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। एक temperature हो गया, ठीक है ना, फिर हो गया कि अगर temperature कांस्टेंट है प्रेशर को चेंज करो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तीसरा हो गया ड्राई एयर और ह्यूमिड एयर के बारे में। क्लियर है? अब देखो जल्दी से क्वेश्चन कर लेते हैं, कुछ कुछ अपने को क्लैरिटी मिल जाए। Velocity of sound in any gas depends on wavelength of sound only, density and elasticity of gas, intensity of sound waves only, amplitude and frequency of sound. अरे अभी देखा sir, density and elasticity of gas इसके ऊपर डिपेंड करता है भाई। देखो, the temperature at which the speed of sound becomes double as was at 27 degree Celsius, यानी किसी पर्टिकुलर गैस के लिए जो 27 डिग्री सेल्सियस पे Speed of Sound थी वो डबल हो जाएगी, लेकिन किस temperature पर, ठीक है। मान लेते हैं कि सर जो 27 डिग्री सेल्सियस को T1 temperature बोल देते हैं, तो डिग्री सेल्सियस में कितना हो जाएगा, मतलब डिग्री सेल्सियस में तो दे ही रखा है, केल्विन में कितना हो जाएगा, 300 केल्विन। और इस temperature पे जो Speed of Sound है वो मान लेते हैं v। तो पूछ रहा है कि Speed of Sound 2v कितने temperature पर हो जाएगी, T2 find करना अपने। तो हमको पता है कि सर जो v है वो directly proportional to root T होता है, तो v1 by v2 is equal to root of T1 by T2। यही सीखा अभी, बस लगा दो भाई। V1 कितना है v, v2 कितना है 2v is equal to root of T1 कितना है सर 300 डिवाइडेड बाय T2। V से v cut गया, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दो, T2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, स्क्वायरिंग बोथ साइड करोगे तो 1 by four, one by four into three hundred, यानी कि 1200 केल्विन। अगर 1200 केल्विन आ रहा है तो हमें तो आंसर डिग्री सेल्सियस में चाहिए, तो 273 माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा 927 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन नंबर सी। बेटा आया हुआ सवाल है NEET में, ऐसे ही सवाल आते हैं लल्लू से, ठीक है ना, इसी लेवल के आते ही नहीं बेटा। The ratio of the speed of sound in nitrogen gas to that of the helium gas, वो क्या पूछ रहा है कि भाई साहब जो Speed of Sound है नाइट्रोजन गैस और हीलियम गैस में उसकी रेशियो क्या होगी 300 केल्विन पर। अब V क्या होता है अपने पास, under root gamma R T by M naught. अब भाई साहब एक नाइट्रोजन है एक हीलियम है, तो भाई एम नॉट सबका अलग अलग है। दूसरा temperature तो कांस्टेंट है, temperature तो क्या है दोनों का सेम है। डिफरेंट क्या है सर, डिफरेंट है एक तो एम नॉट और दूसरा क्या डिफरेंट है सर, गामा। क्यों, हीलियम का गामा अलग होगा, मोनोटॉमिक गैस है, नाइट्रोजन का गामा अलग होगा, डायटोमिक है। तो भाई साहब नाइट्रोजन के लिए जो गामा हो जाएगा वो कितना, one plus two by F, F की वैल्यू क्या होगी सर फाइव, तो सेवन बाई फाइव होगा नाइट्रोजन के लिए gamma of nitrogen. Gamma of helium कितना होगा sir, one plus two by F, F की वैल्यू कितनी होगी सर थ्री होगी, डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है, तो हो जाएगा five by three gamma of helium. बस बाकी हमको पता है कि सर मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है अपने पास नाइट्रोजन का। सर नाइट्रोजन का जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो हम लोग लेके चलते हैं कितना, 28। N2 का कितना लेके चलते हैं हम लोग, 28 लेके चलते हैं ना नाइट्रोजन का, समझ लग रही बात। नाइट्रोजन का हम लोग कितना लेके चलते हैं, 28 लेके चलते हैं, ठीक है, 28, ठीक है। और हीलियम का हमारे पास कितना हो जाता है सर, हीलियम का हमारे पास होता है 4 ग्राम, ठीक है। हीलियम का कितना हो जाता है अपने पास मॉलिक्यूलर वेट हो जाता है अपने पास 4। तो देखो भाई साहब क्या हो जाएगा अपने पास, सवाल हो गया अपने पास। आर और टी तो क्या है, कांस्टेंट है, temperature तो क्या है 300 केल्विन है, यानी कि फिक्स है दोनों गैसेस के लिए। तो वेरी क्या कर रहा है सर, गामा वेरी कर रहा है, एम नॉट वेरी कर रहा है। तो मैं लिख सकता हूं कि V is directly proportional to root of gamma by M naught. बाकी सारी चीजें तो कांस्टेंट है, आर और टी तो कांस्टेंट है। तो velocity of sound in helium divided by velocity of sound in nitrogen, ठीक है ना, velocity sound of velocity of sound in helium divided by velocity of sound in nitrogen, ठीक है ना। हमसे रेशियो किसकी पूछेगी, अच्छा नाइट्रोजन बाय हीलियम की पूछेगी, तो ऊपर क्या कर लो, ऊपर कर लो अपने पास नाइट्रोजन, नीचे कर लो हीलियम, ठीक है। इज इक्वल टू क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा under root gamma of nitrogen divided by molecular weight of किसका, नाइट्रोजन, ठीक है ना। ऊपर चला जाएगा sir molecular weight of helium divided by gamma of helium. अरे इतना तो कर ही लोगे ना, इससे तो ये कर ही लोगे ना, ये तो लिख ही लेते हो ना। अगर बेटा ये भी लिख सकते हो तो भाई से मैं सच बता रहा हूं, तुम्हारा कोई हक नहीं है NEET का पेपर देने का। तुम फर्जी में एक सीट खराब करोगे जाके किसी अच्छे खासे बच्चे की, ठीक है। चलो।
Gamma of nitrogen, gamma of nitrogen कितना निकाला सर? सेवन बाई फाइव। अभी देखा हम लोगों ने गामा ऑफ नाइट्रोजन कितना है, सेवन बाई फाइव, ठीक है ना। और मॉलिक्यूलर वेट ऑफ नाइट्रोजन कितना है, ट्वेंटी एट है, ठीक है। तो गामा ऑफ नाइट्रोजन कितना है अपने पास, सेवन बाई फाइव है। मॉलिक्यूलर वेट ऑफ नाइट्रोजन कितना है सर, ट्वेंटी एट है। Multiply molecular weight of helium sir four है, और gamma of helium sir five by three है, फाइव बाई थ्री। तो देखो क्या आ रहा है अपने पास, ध्यान से देखना, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर से फोर कट गया, तो आंसर कितना आ रहा है अपने पास, देखो भाई साहब, देखो ये आ रहा अपने पास फाइव और ये फाइव, ट्वेंटी फाइव बन जाएगा, तो फाइव बाहर आ जाएगा और ये थ्री ऊपर चला जाएगा, तो अपने पास आंसर आ जाएगा root three by five. This is the answer. समझ लग रही है बात? रूट थ्री बाय फाइव। ये भी NEET का आया हुआ सवाल है, ऐसे ही सवाल आते हैं, इससे ज्यादा अपने पास सवाल नहीं आते। यही चीज करता रहता है वो, ठीक है, gamma R T M naught में खेलता रहता है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस टाइप के सवाल कर लोगे, ठीक है ना। सिंपल है यार, ठीक है ना, इसमें तो कम से कम नाक मत कटा देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, तो ये था अपने पास Speed of Sound के बारे में कि Speed of Sound हमारे पास क्या कैसा होता है। अब अगर हम लोग बात करें किसकी, अब हम लोग अगर बात करें किसकी, Longitudinal वेव्स की। किसकी सर? Longitudinal वेव्स की। साउंड भी क्या है, एक Longitudinal wave है। याद करो मैंने आपको दिखाया था Longitudinal वेव्स किस हिसाब से मूव करती हैं सर, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के हिसाब से, यानी कि डेंसिटी कम ज्यादा होती है, डेंसिटी वेरी कर रही होती है, प्रेशर भी क्या कर रहा होता है, वेरी कर रहा होता है, ठीक है। देखो कैसे था अपने पास, देखो ये देखो इस हिसाब से मूव कर रही है। बेटा Longitudinal वेव्स में क्या होता था, जिस डायरेक्शन में अपने पास वेव मूव कर रही होती थी, पार्टिकल भी ऑसिलेट उसी डायरेक्शन के अलोंग कर रहे होते थे। स्टार्टिंग में बताया था ना वेव्स वाले पहले lecture में, ठीक है ना। तो देखो अगर आप देखो ध्यान से, अगर आप देखो ध्यान से तो अपने पास है क्या कि ये जहां पर क्या है अपने पास वो रीजन जहां पर क्या है अपने पास डेंसिटी बहुत ज्यादा है, तो वहां पे प्रेशर भी बहुत ज्यादा होगा, तो उस रीजन को हम लोग कहते हैं कंप्रेशन। बता चुका हूं आपको पहले, ठीक है। और जहां पर क्या होता है अपने पास काफी खुला खुला होता है, उस रीजन को हम लोग क्या कहते हैं, रेयरफैक्शन।
तो जैसे मैंने आपको बताया था कि अपने पास Longitudinal वेव्स में, यानी कि जो साउंड वेव्स है उसमें जो पार्टिकल्स हैं वो ऑसिलेट करते हैं along the direction of wave motion, यानी कि वेव इस डायरेक्शन में जा रही है तो पार्टिकल भी ऑसिलेट कैसे कर रहे हैं सर? ऐसे ऑसिलेट कर रहे हैं, इस तरीके से ऑसिलेट कर रहे हैं, ठीक। और इसमें क्या बनता है? कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन बनता है अपने पास। फिर मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि जो वेवलेंथ होती है वो क्या होती है सर? दो कंसेक्यूटिव कंप्रेशन या बोल लो दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो क्या हो जाता है अपने पास? वो हो जाती है अपने पास क्या? वेवलेंथ। तो मान लेते हैं ये अपने पास क्या है? वेवलेंथ हो गई, सर ये लैम्डा हो गया अपने पास। दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच की जो लेंथ हो गई या दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच का जो डिस्टेंस हो गया उसको हम लोग क्या कहते हैं? वेवलेंथ। या बोल लो दो कंसेक्यूटिव कंप्रेशन के बीच का जो डिस्टेंस हो गया वो क्या हो जाएगा अपने पास? लैम्डा, यानी कि वेवलेंथ। इतनी चीज मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। तो देखो आप अगर ध्यान से देखो तो सर ये अगर मैं इसको बोल लूं, ये क्या है सर? ओरिजिन। अगर मैं इसको ओरिजिन बोल लूं यानी कि ये x बराबर जीरो है, तो सर अगर मैं बात करूं कोई पार्टिकल, कोई पार्टिकल मान लेते हैं सर ये वाला पार्टिकल दिखाई पड़ रहा है आप सबको, ये जो पार्टिकल है अपने पास ये वाला पार्टिकल मान लेते हैं सर, ये वाला पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल, इसको ब्लैक ब्लैक कर देता हूं मैं आपके लिए, ठीक है। ये वाला पार्टिकल आपको दिखाई पड़ रहा है, ये थोड़ा सा मोटा कर दिया मैंने। ये जो पार्टिकल है ये पार्टिकल सर कैसे ऑसिलेट कर रहा होगा? सर ये पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होगा इस तरीके से, आगे जा रहा होगा और पीछे आ रहा होगा, ऐसे तो ऑसिलेट कर रहा होगा। जब वेव आगे जा रही होगी तो ये पार्टिकल कैसे कर रहा होगा? आगे जा रहा होगा और पीछे आ रहा होगा, ठीक। अब सर अगर मैं बोलूं ये पार्टिकल की क्या है, एक तरह से मीन पोजीशन है, ये पार्टिकल की क्या है, एक तरह से मीन पोजीशन, ध्यान देना। अगर मैं बोलूं कि सर ये वाली जो जगह है ये पार्टिकल की क्या है, मीन पोजीशन है, ये मीन पोजीशन, ठीक है, ये पार्टिकल की क्या है, मीन पोजीशन है। तो पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से ऑसिलेट करता हुआ सबसे दूर तक जो जाता है उसी को तो क्या कहते हैं, एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड क्या होता है, maximum displacement from the mean position. अब बताओ जो पार्टिकल है वो ऑसिलेट कैसे कर रहा है, ऐसे तो ऑसिलेट कर रहा है, तो इधर जो मैक्सिमम जाएगा और एक इधर आएगा, ठीक है। तो सर जो एम्पलीट्यूड हो जाएगा, जो एम्पलीट्यूड हो जाएगा उसको क्या बोलोगे, मान लेते हैं ये क्या है अपने पास, इधर जाने पर यानी कि राइट हैंड साइड पर जो मैक्सिमम गया वो कितना गया? कुछ एस नॉट गया। एस नॉट क्या है? एम्पलीट्यूड है। एस नॉट क्या है? एम्पलीट्यूड है। सर किसका एम्पलीट्यूड है? वो पार्टिकल, वो पार्टिकल जो कि एक्स की दूरी पर प्रेजेंट है अपने पास ओरिजिन से। कितनी दूरी पर सर प्रेजेंट है? एक्स की दूरी पर प्रेजेंट है। कितनी दूरी पर सर? एक्स की दूरी पर प्रेजेंट है। देखो ये ओरिजिन है अपने पास एक तरह से समझ लो। तो कोई पार्टिकल जो कि एक्स की दूरी पर प्रेजेंट है, पार्टिकल तो बहुत सारे हैं ना बेटा, बहुत सारे पार्टिकल हैं अपने पास, तो वो पार्टिकल जो कि एक्स की दूरी पर प्रेजेंट है वो क्या कर रहा है? ऑसिलेट कर रहा है। उसकी Oscillation का जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है मीन पोजीशन से, यानी कि एम्पलीट्यूड, वो क्या है अपने पास? एस नॉट। तो इधर हो गया एक तरह से प्लस एस नॉट, तो इधर हो जाएगा एक तरह से माइनस एस नॉट। यही तो होता है अपने पास एम्पलीट्यूड, ठीक है ना? ऐसी तो बात करते हो आप, ठीक है। तो भाई साहब हम लोगों को इतनी बात तो समझ आ गई, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया? एम्पलीट्यूड हो गया। एस नॉट क्या हो गया अपने पास एक तरह से? एम्पलीट्यूड हो गया, एम्पलीट्यूड, ठीक है। और एक्स क्या है सर? एक्स क्या है? एक्स क्या है सर? एक्स है अपने पास, एक्स क्या है अपने पास? वो पार्टिकल, वो पार्टिकल जो कि ओरिजिन से दूर है। एक्स क्या है? Distance of the particle from origin. समझ लग रही है बात, इतनी चीज क्लियर है? तो ये तो चलो मैंने आपको इसमें दिखाया। अगर मैं आपको उसमें दिखाऊं, आप एक और बार एनिमेशन देखो तो आपको ज्यादा क्लियर होगा। देखो, देखना, ऐसे वेव बढ़ रही है, इस डायरेक्शन में वेव बढ़ रही है, देखो पार्टिकल्स ऐसे ऑसिलेट कर रहे हैं, ऐसे ऑसिलेट कर रहे हैं। और जब पार्टिकल्स ऐसे ऑसिलेट कर रहे होंगे तो अपने मीन पोजीशन के अबाउट ऑसिलेट कर रहे होंगे। अब मीन पोजीशन से जो सबसे दूरी पर जाएंगे, यानी कि मैक्सिमम जो दूरी होगी मीन पोजीशन से, उसी को तो आप एम्पलीट्यूड कहते हो, ठीक है। तो चलो देखो भाई साहब, यहां पर जैसे मैंने आपको बना के रखा हुआ है, अभी तो कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई भी साउंड नहीं है। फिर जब मैंने क्या कर दिया, डिस्टर्बेंस ला दी, यानी कि साउंड प्रोड्यूस कर दिया स्पीकर से, ये समझो ईयर है, तो हो क्या गया सर? कंप्रेशन और रेयरफैक्शन का रीजन बन गया, जहां पे पार्टिकल्स पास पास में आ गए। उसको मैं क्या बोल रहा हूं सर? उसको मैं बोल रहा हूं कंप्रेशन। तो ये क्या हो गया अपने पास सर? कंप्रेशन हो गया, ये वाला रीजन, ठीक है ना। इतनी क्लियर है कि नहीं? और उसी तरीके से ये वाला जो रीजन हो गया सर, ये वाला रीजन रेयरफैक्शन हो गया, ठीक है। ये वाला रीजन क्या हो गया सर? ये वाला रीजन कंप्रेशन हो गया। ये वाला रीजन क्या हो गया सर एक तरह से?
रेयरफैक्शन। जो अपने पास साउंड ट्रेवल कर रहा है वो बेसिकली डेंसिटी के वेरिएशन के हिसाब से ट्रेवल कर रहा है। डेंसिटी क्या कर रही है, वेरी कर रही है। कहीं पर डेंसिटी बढ़ रही है, पार्टिकल्स पास पास में आ गए, कंप्रेस हो रहा है। कहीं पर खुला खुला हो गया, रेयरफैक्शन। तो आप देख रहे हो कि कंप्रेशन और रेयरफैक्शन बन रहा है अपने पास। कैसे बन रहा है? कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, डेंसिटी कम ज्यादा हो रही है। तो कंप्रेशन वाला रीजन होगा जहां पे डेंसिटी बढ़ रही होगी, रेयरफैक्शन वाला रीजन होगा जहां पे डेंसिटी कम हो रही होगी। समझ लग रही है बात? तो उसी तरीके से मैं बोल सकता हूं कंप्रेशन वाला रीजन होगा जहां पे प्रेशर इंक्रीज कर रहा होगा, ठीक है ना, और रेयरफैक्शन वाला रीजन होगा जहां पे प्रेशर डिक्रीज कर रहा होगा, जहां पे प्रेशर डिक्रीज कर रहा होगा। समझ लग रही बात? क्योंकि बेटा अगर क्या करती है डेंसिटी, क्या करती है, इंक्रीज करती है, तो प्रेशर भी क्या करता है, इंक्रीज करता है। अगर डेंसिटी क्या करती है अपने पास डिक्रीज करती है, तो प्रेशर भी क्या करता है, डिक्रीज करता है। तो होता क्या है कंप्रेशन में अपने पास ये होता है, ये कंप्रेशन में होता है, ठीक है ना। ये किसमें होता है अपने पास, कंप्रेशन में। इतनी चीज क्लियर है। और ये किसमें होता है अपने पास, डेंसिटी डिक्रीज करती है, प्रेशर डिक्रीज करता है, ये होता है रेयरफैक्शन में। इतनी चीज क्लियर है, ठीक है। तो ये चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। मैंने आपको वेवलेंथ भी बता दी थी, आप वेवलेंथ ऐसे कर सकते हो सर, ये और ये दो कंसेक्यूटिव कंप्रेशन के बीच की दूरी, या बोल लो दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शन के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, वेवलेंथ कहते हैं, ठीक है। अब यहां पे तो नॉर्मल था अपने पास, यहां पे कोई भी साउंड नहीं है, तो अपने पास जो समझ लो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है ना, या जो एयर के जो मॉलिक्यूल्स हैं अपने पास, वो क्या है, अपने नॉर्मल स्टेट में है, ना कहीं कंप्रेशन है ना कहीं रेयरफैक्शन है, आपको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। मान लेते हैं यहां पर जो प्रेशर है वो क्या है, नॉर्मल प्रेशर है, पी नॉट है, ठीक है ना, नॉर्मल प्रेशर है पी नॉट, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अभी कोई भी साउंड वगैरह नहीं है, कुछ भी नहीं है, यहां पर क्या है, नो साउंड, नो साउंड, समझ लग रही बात, नो साउंड। अगर कोई भी साउंड नहीं है, कोई भी साउंड नहीं है, तो कोई भी कंप्रेशन या रेयरफैक्शन नहीं, ठीक है। तो हर पार्टिकल अपनी अपनी कहां पर प्रेजेंट है, मीन पोजीशन पर ही प्रेजेंट है। Every particle is present at its mean position, her particle अपनी मीन पोजीशन पर ही प्रेजेंट है, ऑसिलेट नहीं कर रहा। यहाँ पे कोई पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है? नहीं सर, कोई कोई साउंड ही नहीं है, कोई वेव ही नहीं है अपने पास, तो हर पार्टिकल क्या कर रहा है, रेस्ट पर है अभी के लिए, ठीक है। और प्रेशर क्या है सर, पी नॉट है। प्रेशर क्या है भाई, एयर में कुछ तो प्रेशर होगा, प्रेशर क्या है, पी नॉट. लेकिन जैसे ही आपने साउंड प्रोड्यूस किया तो ये जो पी नॉट है ये चेंज करने लग पड़ेगा। जहां पर डेंसिटी बढ़ रही होगी वहां पर प्रेशर पी नॉट से बढ़ जाएगा, यहां कि यहां पे जो प्रेशर होगा वो पी नॉट से ज्यादा होगा, और जहां पर डेंसिटी कम हो रही होगी वहां पे प्रेशर पी नॉट से कम होगा, घट जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो अपने पास एटमॉस्फेरिक प्रेशर था एक तरह से, ठीक है ना, वो क्या कर रहा है, जहां पर क्या है अपने पास कंप्रेशन हो रही है, वहां पर जो प्रेशर आ रहा है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज्यादा आ रहा है, और जहां पर रेयरफ्रैक्शन हो रही है यानी कि जहां पर डेंसिटी कम हो रही है वहां पे प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से क्या हो रहा है, एक तरह से कम हो रहा है। समझ लग रही है बात, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं, कोई डाउट? समझ लग रही है बात? ठीक है। इस तरीके से प्रेशर और डेंसिटी की वेरिएशन के हिसाब से क्या करता है अपने पास जो Longitudinal wave है वो मूव करती है, या बोल लो साउंड वेव मूव करती है। इतनी चीज क्लियर है। और पार्टिकल ऑसिलेट कैसे करते हैं, ऐसे ऐसे सर, ऐसे ऐसे ऑसिलेट करते हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि सर अगर तो मैं क्या करूं, देखना मेरी बात ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं। अगर मैं क्या करूं, इसको अगर मैं बोल लूं कि ये सर x बराबर जीरो है, तो कोई पार्टिकल जो कि सर x की दूरी पर, कितनी दूरी पर सर, x की दूरी पर, ओरिजिन से x की दूरी पर, ठीक है ना, ओरिजिन से x की दूरी पर, कितनी दूरी पर सर, x की दूरी पर, x की दूरी पर। अब पार्टिकल तो बहुत सारे हैं, सारे पार्टिकल ऑसिलेट कर रहे हैं ना, किस पार्टिकल की बात कर रहे हैं सर, उस पार्टिकल की जो कि x की दूरी पर है। समझो ये वाला पार्टिकल है, वो ये वाला पार्टिकल कौन से कलर से करें, इससे कर देते हैं व्हाइट से, ये वाला पार्टिकल है वो, इस पार्टिकल की बात कर रहा हूं। अब ये पार्टिकल भी क्या कर रहा होगा, ऑसिलेट कर रहा होगा। अब ये जो पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होगा, ऑसिलेट कर रहा होगा, कोई भी पार्टिकल है ये, कोई भी जनरल पार्टिकल है अपने पास जो एक्स की दूरी पर है। अब ये जो पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होगा, ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेस कर सकता है वो कितना कर सकता है सर, एम्पलीट्यूड के बराबर, ठीक है ना, आगे पीछे कितना मैक्सिमम डिस्प्लेस कर सकता है सर, एम्पलीट्यूड के बराबर। और एम्पलीट्यूड कितना है सर, एस नॉट. एम्पलीट्यूड कितना है सर, एस नॉट. लेकिन जरूरी है क्या वो आप किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर देखो तो वो एम्पलीट्यूड पर ही हो अपने? नहीं सर, जरूरी थोड़ी ना। अब खुद बताओ ना, अगर कोई पार्टिकल एसएचएम कर रहा होता है, ये माइनस ए है, ये ए है, ये एक्स बराबर जीरो है, अगर कोई पार्टिकल एसएचएम कर रहा है, ठीक है ना, कोई पार्टिकल एसएचएम कर रहा है, यहां पे जाता है, फिर वापस आता है लौट के, फिर इधर जाता है, फिर ऐसे, यानी कि कोई पार्टिकल एसएचएम कर रहा है, तो अगर आप किसी भी टाइम टी पर देखते हो तो जरूरी थोड़ी ना कि वो हमेशा अपने एम्पलीट्यूड पर ही मिले, यहीं पर मिले या यहां पर मिले, नहीं सर, बीच में भी तो कहीं हो सकता है वो, किसी भी टाइम पर यहां पर कहीं हो सकता है वो पार्टिकल, जरूरी थोड़ी ना हमेशा एम्पलीट्यूड पर ही मिले सर, यहां पर भी हो सकता है, ठीक है ना, यहां पर भी तो हो सकता है कहीं, इस जगह अपनी मीन पोजीशन से, ये उसकी मीन पोजीशन होती थी ना, ये उसकी मीन पोजीशन होती थी, ऐसे में याद करो, ये उसकी मीन पोजीशन होती थी, ठीक है। यहां पर मीन पोजीशन क्या है सर, यहां पर मीन पोजीशन ये है, ये सर मीन पोजीशन है यहां पर, ठीक है ना। यहां पर मीन पोजीशन क्या है सर, ये है मीन पोजीशन, ये है मीन पोजीशन, ठीक है ना, ये है मीन पोजीशन। समझ लग रही है बात?
तो पार्टिकल क्या कर रहा है, मीन पोजीशन से ऑसिलेट कर रहा है। पार्टिकल क्या कर रहा है, मीन पोजीशन से ऑसिलेट कर रहा है, मीन पोजीशन के अबाउट ऑसिलेट कर रहा है। एम्पलीट्यूड कितना है उसका सर, एस नॉट है। तो आगे अगर मैं एस नॉट लिख रहा हूं तो पीछे मैं माइनस एस नॉट लिख देता हूं, कोई दिक्कत नहीं मुझे, ठीक है ना। लेकिन जब मैं किसी भी टाइम टी पर देखूंगा, एट एनी टाइम टी, तो जरूरी थोड़ी ना मेरे को वो कि मीन पोजीशन पे ही मिले या एस नॉट पे मिले या माइनस एस नॉट पे मिले, जरूरी थोड़ी ना मीन पोजीशन या एम्पलीट्यूड पर ही मिले, बीच में कहीं पर भी मिल सकता है सर। वो मुझे कहां पर मिल सकता है सर, मान लेते हैं यहां पर कहीं होगा, इस जगह प्रेजेंट होगा, यहां पर, यहां पर प्रेजेंट होगा। कितनी दूरी पर सर मीन पोजीशन से अपनी, सर मान लेते हैं मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर, एस की दूरी पर। मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर सर, एस की दूरी पर अपनी मीन पोजीशन से प्रेजेंट होगा। तो याद करो इसकी इक्वेशन हम लोग कैसे लिखेंगे। वेव क्या होती थी सर, वेव क्या होती थी, वेव की इक्वेशन क्या लिखते थे हम लोग? वेव की इक्वेशन हमको क्या बताती कि कोई भी पार्टिकल एक्स टी टाइम पर अपनी मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर है, यही तो अपने पास वेव की इक्वेशन होती थी। तो सर टी टाइम पर कोई भी पार्टिकल, कोई भी पार्टिकल एक्स, यानी कि ओरिजिन से जो एक्स की दूरी वाला पार्टिकल है, वाला जो पार्टिकल है अपने पास, वो किसी भी टाइम टी पर अपनी मीन पोजीशन से कहां पर प्रेजेंट है सर, मीन पोजीशन से कहां पर प्रेजेंट है सर, मीन पोजीशन से प्रेजेंट है एस की दूरी पर। तो S is equal to amplitude कितना है, S naught sine omega t minus k x plus phi, यही क्या हो जाएगी अपने पास इक्वेशन हो जाएगी Longitudinal wave की इन टर्म्स ऑफ डिस्प्लेसमेंट। समझ लग रही है बात? देखो बेटा समझो मेरी बात को ध्यान से। जो अपने पास ट्रांसवर्स वेव होती थी, ट्रांसवर्स वेव होती थी तो हम लोग क्या बोलते थे सर, एक्स की दूरी वाला पार्टिकल किसी भी टाइम टी पर, ये उसकी मीन पोजीशन होती थी। अब मीन पोजीशन थोड़ी ना प्रेजेंट है, वो तो कहीं भी प्रेजेंट हो सकता है सर, यहां पर प्रेजेंट है अभी कितनी ऊंचाई पर सर, वाई की ऊंचाई पर। तो हम लोग इक्वेशन क्या लिखते थे सर कि किसी भी टाइम टी पर एक्स की दूरी वाला पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर प्रेजेंट है सर, वाई की दूरी पर प्रेजेंट है। तो वाई इज इक्वल टू क्या हो जाता था सर, ये हो जाता था एम्पलीट्यूड कितना होता था सर, इसमें एम्पलीट्यूड को हम लोग ए से नोट करते थे, तो A sine omega t minus k x plus phi, ये इक्वेशन हो जाती थी ट्रांसवर्स वेव की, ठीक है ना, ये तो ट्रांसवर्स वेव होती थी। अब उसी तरीके से अपने को क्या करना है, हमको किसकी लिखनी है सर, हमको लिखनी है किसकी, Longitudinal wave की। अब Longitudinal wave में जो पार्टिकल ऑसिलेट कर रहे हैं वो किस डायरेक्शन में कर रहे हैं, Wave Motion की ही डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं, ठीक है ना। यहां पे वेव ऐसे चलती थी, पार्टिकल ऑसिलेट ऐसे करते थे, यहां पे वेव ऐसे चल रही है और पार्टिकल भी ऑसिलेट ऐसे कर रहे हैं। तो मान लो ये क्या है अपने पास सर, x बराबर जीरो, ठीक है ना, और पार्टिकल क्या कर रहे हैं, ऑसिलेट कर रहे हैं। तो कोई भी x की दूरी वाला पार्टिकल पकड़ लेते हैं सर, मान लेते हैं ये सर ये वाला पार्टिकल है x की दूरी वाला, यहां पे भी देखो x की दूरी वाला पार्टिकल पकड़ा था, वो कितनी दूरी पर था अपनी मीन पोजीशन से सर, y की दूरी पर था। मान लेते हैं ये सर ये x की दूरी वाला पार्टिकल ये ये इस इंस्टेंट पर जब हमने देखा, जब हमने देखा होगा, ये तो ऑसिलेट कर रहा होगा ना, अभी तो मैंने आपको सिर्फ दिखा दिया ऐसे, ये किसी भी टाइम टी पर, किसी भी टाइम टी पर ये तो ऑसिलेट कर रहा होगा ना, ये तो ऑसिलेट कर रहा होगा, ठीक है ना। तो ये कितना मैक्सिमम ऑसिलेट कर सकता है सर, ये ऑसिलेट कर सकता है माइनस एस नॉट से लेकर एस नॉट के बीच में। जैसे ये वाला पार्टिकल कहां से कहां तक ऑसिलेट कर सकता था सर, ये वाला पार्टिकल ए से लेकर माइनस ए के बीच में ऑसिलेट कर सकता था, ठीक है ना। उसी तरीके से ये वाला पार्टिकल भी ऑसिलेट करेगा ना जब वेव चलेगी, तो एस नॉट से लेकर माइनस एस नॉट के बीच में ऑसिलेट कर सकता है। तो बोल देते हैं कि किसी भी टाइम टी पर, at any time t, time t, ये जो पार्टिकल है ये कहीं कितनी दूरी पर है सर अपनी मीन पोजीशन से, ये तो मीन पोजीशन हो गई, ये क्या हो गई मीन पोजीशन, ठीक है ना। जैसे ये मीन पोजीशन थी, मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर था सर, वाई की दूरी पर। तो मान लेते हैं वो मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर है सर, पार्टिकल यहां पर है किसी टाइम टी पर, ना वो एम्पलीट्यूड पर है, ना कि ना ही वो एस नॉट पर है, ना, ना ही माइनस एस नॉट पर है, ना ही वो मीन पोजीशन, मान लेते हैं कहीं पर है, क्या एस की दूरी पर है। कितनी दूरी पर है सर, मीन पोजीशन से किसी एस की दूरी पर है, मीन पोजीशन से किसी एस की दूरी पर है। तो यहां पर क्या होता था सर, मीन पोजीशन से वाई की दूरी पर होता था, तो वाई इक्वल टू ऐसे हो जाता था। वैसे यहां पर पार्टिकल क्या है, मीन पोजीशन से एस की दूरी पर है, तो s is equal to amplitude कितना है सर, एस नॉट, यहां पे एम्पलीट्यूड कितना होता था, ए होता था, साइन, बाकी तो एज इट इज लिख देंगे। अरे समझ आया कैसे लिखी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, इक्वेशन लिखते हैं Longitudinal wave की। ज्यादा फर्क नहीं है इक्वेशन में, ज्यादा फर्क इक्वेशन में नहीं, बस यहां पे पार्टिकल ऐसे ऑसिलेट कर रहा होता था, यहां पे पार्टिकल ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है ना, ऐसे ऑसिलेट कर रहा है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं, कोई डाउट? ठीक है ना। यहां पे पार्टिकल वाई डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा होता था, इसलिए वाई आ गया। यहां पे पार्टिकल ऑसिलेट किसमें कर रहा है, एक्स की डायरेक्शन में। अब मैंने एक्स तो ऑलरेडी ले चुका हूं कि सर एक्स की दूरी वाला पार्टिकल, अब इसे तो मैं एक्स ले नहीं सकता था क्योंकि दो सेम वेरिएबल तो ले ही नहीं सकता ना मैं, कि सर ये भी एक्स ले लूं और इसकी डिस्प्लेसमेंट को भी एक्स ले लूं, फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे ना। तो इसलिए मैंने एस ले लिया, तो एस ले लिया, s equal to S naught, S naught क्या है amplitude, sine omega t minus k x plus phi. समझ लग रही है बात, इतनी क्लियर है, ठीक है। तो ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। ये कौन सी इक्वेशन है, displacement equation of sound wave. Sound wave की डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। जो पार्टिकल डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है ना, जो पार्टिकल डिस्प्लेस कर रहा है Oscillation के टाइम, उस हिसाब से अपने पास क्या है, इक्वेशन है, ठीक है। कोई दिक्कत बेटा? Speed of sound अभी भी आप वैसे निकालोगे, coefficient of t divided by coefficient of x, वही Speed of Sound अगर आपको इक्वेशन दे रखी है s बराबर s naught sine omega t minus k x plus phi, तो स्पीड जो निकालोगे वो अभी भी कैसे निकालोगे, coefficient of t divided by coefficient of x, coefficient of x, वही सेम तरीका जैसे आप निकालते थे। तो ये जो इक्वेशन आई बेटा, ये वाली जो इक्वेशन आई, ये कौन सी इक्वेशन है सर? ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है अपने पास। अपने पास जब Longitudinal wave ट्रेवल कर रही है तो पार्टिकल क्या कर रहे हैं, ऑसिलेट कर रहे हैं। तो किसी भी टी टाइम पर ओरिजिन से एक्स की दूरी वाला पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से कितनी दूरी पर सर, एस की दूरी पर है। एम्पलीट्यूड कितना है, एस नॉट, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो उसी हिसाब से मैंने क्या लिखी है, इक्वेशन लिखी है। अगर आप लोगों को समझ आई तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोगों को समझ आया है ये इक्वेशन कैसे बनाई है, ठीक है। समझ लग रही है बात? ध्यान रखना एस नॉट क्या है अपने पास, एम्पलीट्यूड है। एस नॉट क्या है अपने पास, एम्पलीट्यूड है, ठीक है। एस नॉट क्या है अपने पास, एम्पलीट्यूड है। तो ये जो पार्टिकल है ना, ये वाला पार्टिकल जो मैंने आपको दिखा रखा है, ये ऐसे ऑसिलेट करेगा। अभी यहां पर है, कहां से कहां तक ऑसिलेट कर सकता है सर, यहां तक जा सकता है, फिर वापस यहां तक, ऐसे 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 ऑसिलेट करेगा इस तरीके से। तो किसी भी टाइम टी पर कहां पे प्रेजेंट है सर, किसी भी टाइम टी पर वो प्रेजेंट है यहां पर, एस की दूरी पर, मीन पोजीशन से, ठीक है ना। तो उस हिसाब से इक्वेशन क्या आ गई, एस बराबर S naught sine omega t minus k x plus phi, ठीक है। चलो ये तो थी अपने पास डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन। अब इसमें दो इक्वेशन और आती हैं, ठीक है ना। एक आती है अपने पास प्रेशर की इक्वेशन और एक आती है अपने पास डेंसिटी में इक्वेशन, ठीक है ना। क्यों सर? क्योंकि जब भी अपने पास Longitudinal wave मूव करती है तो अपने पास डेंसिटी और प्रेशर का क्या होता है, वेरिएशन होता है। मैंने आपको बताया डेंसिटी और प्रेशर क्या कर रहे होते हैं, वेरी कर रहे होते हैं। डेंसिटी और प्रेशर क्या कर रहे होते हैं, वेरी कर रहे होते हैं, चेंज हो रहे होते हैं ना। तो इसीलिए अपने पास चेंज इन प्रेशर की भी क्या होती है, इक्वेशन होती है, ठीक है ना। तो जो चेंज इन प्रेशर की इक्वेशन होती है सर, वो क्या होती है, वो होती है अपने पास डेल्टा पी, यानी कि change in pressure is equal to delta P naught, delta P naught, delta P naught क्या है sir, maximum change in pressure, maximum change in pressure यानी कि amplitude, amplitude of change in pressure. जैसे एस नॉट क्या था, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट था ना, एस क्या है डिस्प्लेसमेंट, तो एस नॉट क्या है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट यानी एम्पलीट्यूड। वैसे डेल्टा पी क्या है चेंज इन प्रेशर, तो डेल्टा पी नॉट क्या है मैक्सिमम कितना प्रेशर चेंज हो सकता है, ठीक है। अगर ये साइन में होती ना तो बेटा ये वाली किसमें होती है अपने पास, कॉस में होती है, बस इतना ध्यान रखना, और कुछ नहीं, और कुछ भी नहीं होता। अगर ये साइन में है तो ये वाली किसमें होती है सर, ये कॉस में होती है, बस इतना ध्यान में रखना, ठीक है। डेल्टा पी नॉट क्या है अपने पास सर, डेल्टा पी नॉट है अपने पास मैक्सिमम चेंज इन प्रेशर, कि मैक्सिमम प्रेशर कितना चेंज हो सकता है। समझ लग रही है बात आपको, मैक्सिमम प्रेशर कितना चेंज हो सकता है, समझ लग रही है बात। तो मैंने क्या बताया कि अगर कोई भी साउंड नहीं है तो गैस के मॉलिक्यूल्स ऑसिलेट वगैरह कुछ नहीं कर रहे होंगे, तो जो नॉर्मल प्रेशर होगा वही होगा, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर। लेकिन अगर आप साउंड प्रोड्यूस करते हो तो कंप्रेशन रेयरफैक्शन आता है, प्रेशर चेंज कर रहा होता है, कहीं प्रेशर बढ़ रहा होता है, कहीं प्रेशर घट रहा होता है, साउंड इस हिसाब से ट्रेवल कर रहा होता है, तो उसी हिसाब से अपने पास क्या है, इक्वेशन है। समझ लग रही है बात। अगर आप देखोगे तो याली इक्वेशन अपने पास साइन में है, याली इक्वेशन किसमें है, कॉस में। तो साइन और कॉस में इक्वेशन, तो दोनों में कितने का फेज होगा, दोनों में कितने का फेज चेंज होगा सर बता सकते हैं कितने का फेज चेंज होगा? सर पाई बाय टू का फेज चेंज होगा। कितने का फेज चेंज होगा बेटा? पाई बाय टू का। सर कैसे पाई बाय टू का फेज चेंज होगा? देखो सर ये तो है एस बराबर S naught sine omega t minus k x plus phi, और जो चेंज इन प्रेशर की है वो है डेल्टा पी नॉट। ये कॉस में दे रखी है, किसमें दे रखी है? कॉस में। अगर कॉस को मैं साइन में कर लूं तभी तो मैं फेज डिफरेंस निकाल पाऊंगा। साइन में कर लिया तो कॉस को अगर मैं साइन में करूंगा तो पाई बाय टू ऐड करना पड़ेगा, प्लस पाई बाय टू। तो सर इस कॉस को मैंने साइन में कन्वर्ट कर लिया। अब सर डेल्टा पी वाली का फेज ये हो गया, ये इसका फेज है, और इसका फेज क्या हो गया सर? भाई साहब प्रेशर वाली इक्वेशन का फेज ये हो गया, डिस्प्लेसमेंट वाली इक्वेशन का फेज ये हो गया, दोनों को माइनस करूंगा तो डेल्टा फाई कितना हो जाएगा सर? दिस माइनस दिस कितने का आएगा? पाई बाय टू का। तो कितने का फेज डिफरेंस है? पाई बाय टू का। तो यहां पर जो फेज डिफरेंस है वो लिख लेना, कितने का फेज डिफरेंस है बेटा? ये जो फेज डिफरेंस है अपने पास दोनों में, दोनों में जो फेज डिफरेंस है डेल्टा फाई, वो कितने का है अपने पास? पाई बाय टू का। ठीक है ना? कितने का फेज डिफरेंस है? पाई बाय टू का। फेज डिफरेंस कितने का है? पाई बाय टू का। मतलब क्या हुआ sir, phase difference pi by two होने का मतलब क्या हुआ?
फेज डिफरेंस है पाई बाय टू का। मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ कि जब एक चीज होगी अपने पास मैक्सिमम तो दूसरी चीज होगी अपने पास जीरो। यही तो होता है। अब एक चीज बताओ, क्योंकि एक इक्वेशन है साइन में, एक इक्वेशन है कॉस में, ठीक है। अब खुद बताओ, साइन जीरो पे क्या होता है? जीरो होता है, लेकिन कॉस जीरो पे क्या होता है? वन होता है, मैक्सिमम होता है। यानी कि जब ये चीज होगी जीरो तो कॉस वाली चीज क्या होगी? मैक्सिमम होगी। और जब साइन वाली चीज मैक्सिमम होगी तो कॉस वाली चीज क्या होगी? जीरो होगी ना। समझ गई बात? तो pi by two phase difference का मतलब यही होता है, यानी कि अगर एक चीज मैक्सिमम है तो दूसरी चीज जीरो है, और अगर दूसरी चीज जीरो है तो एक चीज मैक्सिमम। समझ लग रही बात? ये चीज क्लियर है कि नहीं? वही चीज, यानी कि क्या हुआ कि अगर तो अपने पास डिस्प्लेसमेंट क्या है? जीरो है, डिस्प्लेसमेंट जीरो है, डिस्प्लेसमेंट जीरो है। सर डिस्प्लेसमेंट जीरो कब हो सकती है? डिस्प्लेसमेंट जीरो कब हो सकती है? जब ये चीज पूरी जीरो हो जाए, ये चीज पूरी जीरो हो जाए, होल चीज जीरो हो जाए, तभी तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकती है। डिस्प्लेसमेंट जीरो का मतलब क्या है? मीन पोजीशन पे, मीन पोजीशन। डिस्प्लेसमेंट जीरो का मतलब मीन पोजीशन। डिस्प्लेसमेंट कहां से लेते हैं? मीन पोजीशन से लेते हैं ना। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो होगी तो इसका मतलब पार्टिकल कहां पर है? मीन पोजीशन पे। अरे खुद देखो ना भाई, ये अपने पास मीन पोजीशन, एस क्या है अपने पास? Displacement from mean position. अगर एस जीरो हो जाए इसका मतलब पार्टिकल कहां पर है? मीन पोजीशन पर, ठीक है। तो अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है यानी पार्टिकल कहां पर है? मीन पोजीशन पर है, तो अपने पास जो डेल्टा पी आएगा वो किसके इक्वल आएगा? डेल्टा पी नॉट के, डेल्टा पी नॉट के। यानी कि जो चेंज इन प्रेशर होगा वो मैक्सिमम होगा, चेंज इन प्रेशर होगा वो क्या होगा? मैक्सिमम होगा। जब एक चीज जीरो यानी अगर एस जीरो तो डेल्टा पी क्या होगा? मैक्सिमम होगा, यानी डेल्टा पी नॉट के बराबर, ठीक है ना। और अगर एस की वैल्यू क्या हो जाए? एस नॉट हो जाए, यानी डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाए? मैक्सिमम हो जाए, डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम हो जाए यानी कि एम्पलीट्यूड के बराबर, तो जो चेंज इन प्रेशर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा अपने पास? जीरो हो जाएगा। ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है, क्योंकि हमको पता है ना, हमको पता है कि जब साइन मैक्सिमम होता है तो कॉस जीरो होता है, ठीक है ना, और जब कॉस मैक्सिमम होता है तो साइन जीरो होता है। आपने साइन कॉस के ग्राफ तो देखे होंगे। तो यही मतलब होता है अपने पास phase difference pi by two का, जब एक चीज जीरो होती है तो दूसरी चीज मैक्सिमम होती है, ठीक है ना, और जब पहली चीज मैक्सिमम होती है तो दूसरी चीज क्या होती है अपने पास? जीरो होती है। इस चीज का आपने ध्यान देना है, ठीक है।
सर ये डेल्टा पी नॉट होगा तो होगा किसके बराबर? बेटा ये जो डेल्टा पी नॉट होता है ना, ये डेल्टा पी नॉट, इसकी जो वैल्यू होती है डेल्टा पी नॉट की, यानी कि amplitude of change in pressure, या बोलो maximum change in pressure, amplitude भी बोल सकते हो इसको आप, ये पता है किसके बराबर होता है? ये होता है बी के एस नॉट। अब सर बी के एस नॉट क्या है? बी हो गया बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ये तो पता ही है आपको। बी हो गया, आपने आप लोग लिखो कॉपी में लिखो, बी क्या हो गया अपने पास? Bulk modulus of elasticity. के क्या हो गया? वही वेव नंबर अपने पास, ये वाला के, ये के है अपने पास, ये के। एस नॉट क्या है अपने पास? सर ये एस नॉट है, ठीक है ना। बी हो गया बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, के हो गया अपने पास वेव नंबर, ठीक है ना, B bulk modulus of elasticity, K हो गया अपने पास वेव नंबर, बाकी तो आपको एस नॉट तो पता ही है क्या है, ठीक है ना। चलो इतनी चीज क्लियर है। देखो भाई, जैसे अपने पास प्रेशर चेंज की इक्वेशन है, वैसे अपने पास किसकी इक्वेशन आएगी सर? डेंसिटी। अरे भाई डेंसिटी भी तो वेरी कर रही होती है, डेंसिटी कहीं बढ़ गई होती, कहीं कम हो गई होती। तो देखो डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है एस बराबर S naught sine omega t minus K x plus phi, ठीक है। प्रेशर चेंज की इक्वेशन क्या है? Delta P naught cos omega t minus K x plus phi. उसी तरीके से अपने पास डेंसिटी में भी इक्वेशन आती है, जब डेंसिटी वेरी करी थी, delta rho is equal to delta rho naught. अगर अब एक चीज बताओ, जब प्रेशर मैक्सिमम होता है तब डेंसिटी भी तो मैक्सिमम होती है, यानी कि अगर ये कॉस में है तो ये भी किसमें आएगी? कॉस में आएगी। जब प्रेशर कम होता है तो डेंसिटी भी कम होती है, यानी कि इनमें कोई भी फेज चेंज नहीं होगा। अगर ये कॉस में है तो ये भी किसमें आएगा अपने पास? कॉस में आएगा। थोड़ी सी बेटा मैथ्स चल रही है, लेकिन मैं सच बताऊं ना, ये जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं कतई इंपॉर्टेंट नहीं, कतई भी आज तक सवाल नहीं आया है, आज तक सवाल नहीं आया है। तो ये जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं ये कतई इंपॉर्टेंट नहीं है। Speed of Sound जो पढ़ाया था वो इंपॉर्टेंट था, Longitudinal wave की जो इक्वेशन है वो कतई इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान में रखना, कतई इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन आप अगर अच्छे बच्चे हो तो हमको, मेरे को पता है कि जो अच्छा बच्चा होता है वो हर चीज करके जाता है, क्योंकि मेरा तो धर्म है भाई हर चीज करवाना, मैं आपको पूरा करवाता हूं, ठीक है ना। लेकिन कई बच्चे ऐसे होंगे सर कि हमको तो बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दो, तो मैं आपको बता दूं ये इंपॉर्टेंट नहीं, ठीक है। तो ये तो सर हो गई अपने पास डिस्प्लेसमेंट में, सर ये वाली हो गई अपने पास प्रेशर में, और ये वाली हो गई सर किसमें? डेंसिटी में। तो देखो इसमें इसमें फेज डिफरेंस कितने का sir? Delta phi pi by two का। इसमें इसमें फेज डिफरेंस कितने का सर? जीरो का, कोई भी फेज डिफरेंस नहीं है। यानी कि, यानी कि जब एस होगा जीरो, जब यानी पार्टिकल मीन पोजीशन पे होगा तो डेल्टा पी क्या होगा, डेल्टा पी क्या होगा, डेल्टा पी नॉट, यानी कि जो चेंज होगा प्रेशर में वो क्या होगा, मैक्सिमम होगा, चेंज will be maximum. ठीक, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो जो डेंसिटी में जो चेंज होगा वो भी क्या होगा अपने पास, मैक्सिमम होगा, डेल्टा रो नॉट के बराबर। सिमिलरली अगर एस क्या होगा, एस नॉट के बराबर, तो जो अपने पास जो चेंज होगा अपने पास किसमें, प्रेशर में, वो जीरो होगा, और जो डेंसिटी में जो चेंज होगा वो भी क्या होगा अपने पास, जीरो होगा। इतनी चीज आपने ध्यान में रखनी है जो कि आपके लिए बहुत होगी। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? बस इतनी चीज आपको ध्यान में रखनी है, बाकी तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। ठीक है प्रभु, चलो देखो, अगर आपसे कोई बोले कि सर एस तो ये हो गया S naught sine omega t minus k x plus phi, sir इसकी आप मेरे को ग्राफ बना के दिखा दो, तो सर इसका ग्राफ ऐसा बनेगा। अब एस और एक्स में ग्राफ बनाओगे किसी भी टाइम टी पर, तो ग्राफ तो सर ऐसे ही बनेगा, एस और एक्स में, एस और एक्स में किसी भी टाइम टी पर, तीन वेरिएबल है ना भाई, एस भी वेरिएबल है, टी भी वेरिएबल है, एक्स भी वेरिएबल है। जो ग्राफ बनेगा वो जो ग्राफ बनेगा ये ऐसा ग्राफ बनेगा। आप कहोगे सर ये तो आपने ट्रांसवर्स वेव बना दी, ये तो लॉन्गिट्यूड, अबे ग्राफ बनाया प्रभु, अरे ग्राफ तो साइनसॉइडली बनेगा ना। तो सर, सर वहां पर भी तो साइनसॉइडल, अबे चक्कर क्या था कि जो ट्रांसवर्स वेव है वो भी ऐसी दिखती है और साइन का ग्राफ भी ऐसे दिखता है, तो उसमें ज्यादा फील आती है। यहां पर एक्चुअल में वेव ऐसे चलती है, ऐसे, ठीक है ना, ऐसे चलती है, और जो ग्राफ होता है साइन का वो इस टाइप का होता है कुछ कुछ, ठीक है ना, इसलिए फील थोड़ी सी कम आती है। अरे भाई साहब वहां पर जब हम लोग ट्रांसवर्स वेव में करते थे y is equal to A sine omega t minus k x plus phi, तो जो ग्राफ होता था वो भी साइनोसाइडल आता था। और जो एक्चुअल में वेव होती है, अगर आप स्ट्रिंग के ऊपर एक वेव बनाओ तो वेव भी तो इसी टाइप की दिखती है, तो वहां पर वेव भी ऐसी दिखती थी ग्राफ जैसी, और ग्राफ भी वैसी दिखता है, तो इसलिए अच्छा लगता, हाँ ज्यादा फील आती थी, ठीक है ना। यहां पर क्या है, जो वेव है वो तो ऐसे ऐसे जा रही है ना, मतलब पार्टिकल तो ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहे हैं, ठीक है, समझ लग रही बात। और अगर मैं इक्वेशन के अकॉर्डिंग ग्राफ बनाऊंगा तो ग्राफ ऐसा आएगा, ठीक है, समझ लग रही बात, इतनी चीज क्लियर है कि तो ये ग्राफ बनाया मैंने, ठीक है, ये ट्रांसवर्स वेव नहीं है, not a transverse wave, ठीक है।
not a transverse wave. ये मैंने ग्राफ बनाया है एस और एक्स का किसी भी टाइम टी पर, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? ठीक है, ये अपने पास एस नॉट है, ये अपने पास माइनस एस नॉट है। This is graph not transverse wave, लिख दे तुम्हारे लिए बेटा। उसमें ट्रांसवर्स वेव में फील इसलिए ज्यादा आती है क्योंकि वेव भी ऐसी दिखाई पड़ती है जैसे साइन का फंक्शन दिखाई पड़ता है। यहां पे ग्राफ तो मैंने साइन के फंक्शन के हिसाब से बनाया ना, ठीक है ना, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है। अब देखो ये तो अपने पास क्या है, ग्राफ है। अब ग्राफ से पता चलता है कि सर जहां पर, जहां पर एस की वैल्यू जीरो होगी, एस क्या है अपने पास sir, displacement from mean position. कहां कहां पर जीरो सर, ये वाला पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल, यानी कि इन सारे पार्टिकल्स की जो अपने पास डिस्प्लेसमेंट है इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर, इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर वो क्या है, जीरो है, यानी कि मीन पोजीशन पे ही प्रेजेंट है। ये वाला पार्टिकल भी मीन पोजीशन पे प्रेजेंट है, देखो डिस्प्लेसमेंट एस क्या है, जीरो है ना, ये एस नॉट है, ये माइनस एस नॉट है। ये वाला पार्टिकल भी मीन पोजीशन पे, ये वाला पार्टिकल भी मीन पोजीशन पे, ये वाला पार्टिकल भी क्या है, मीन पोजीशन पे। इसका भी एस क्या है, जीरो है, इसका भी एस क्या है, जीरो है, इसका भी एस क्या है, जीरो है। अगर एस जीरो हो तो इसका मतलब पार्टिकल कहां पर है, present, particle is present at mean position. Particle कहां पे प्रेजेंट है बेटा, मीन पोजीशन में प्रेजेंट है, ठीक है ना। अब मैंने आपको बताया था अगर पार्टिकल मीन पोजीशन पे प्रेजेंट होता है यानी कि एस जीरो होता है तो डेल्टा पी क्या होता है, चेंज क्या होता है, डेल्टा पी नॉट के बराबर, ठीक है ना। डेल्टा पी क्या होता है, डेल्टा पी नॉट के बराबर। चेंज क्या होता है, मैक्सिमम होता है सर, ठीक है ना। अब देखो, अब देखो चेंज का मतलब क्या होता है सर, चेंज का मतलब होता है final pressure minus initial pressure, यही तो होता था अपने पास चेंज, ठीक है ना। Final pressure minus initial pressure, यही तो होता है कि अपने पास चेंज होता है अपने पास, ठीक है। अब फाइनल प्रेशर क्या हो जाएगा सर, फाइनल प्रेशर हो जाएगा initial pressure plus change. Change का मतलब तो यही होता ना, फाइनल प्रेशर क्या हो जाएगा, initial pressure plus change. Change क्या होता है बेटा, एक चीज बताओ मेरे को, सिंपल चीज बताना। फाइनल प्रेशर को मैं क्या लिख सकता हूं, इनिशियल प्रेशर प्लस चेंज लिख सकता हूं, चेंज इन प्रेशर, ठीक है ना, initial pressure plus change in pressure. अब देखो मैंने क्या बोला, प्रेशर कहीं बढ़ रहा होता है कहीं घट रहा होता है, ठीक है। अगर तो अपने पास चेंज क्या है, पॉजिटिव है, चेंज क्या है, पॉजिटिव, तो वहां पर क्या हो रहा होगा अपने पास, कंप्रेशन हो रही होगी।
ठीक है, अगर डेल्टा पी क्या है अपने पास, नेगेटिव है, तो कौन से वाले रीजन का होगा सर, कौन से वाले रीजन का होगा वो, रेयरफैक्शन का। सर ये कैसे आपने बोला, देखो अभी बताता हूं, देखो कैसे। ठीक है, अगर अपने पास चेंज पॉजिटिव आया तो अपने पास कंप्रेशन है, अगर चेंज नेगेटिव आया तो अपने पास क्या है, रेयरफैक्शन है। देखो अगर डेल्टा पी पॉजिटिव है तो फाइनल प्रेशर इनिशियल प्रेशर से बड़ा आएगा तो कंप्रेशन हो रहा होगा। अगर डेल्टा पी नेगेटिव यानी कि चेंज नेगेटिव है तो जो फाइनल प्रेशर आएगा वो इनिशियल प्रेशर से क्या आएगा, कुछ कम आएगा, यानी कि क्या हो रहा होगा, रेयरफैक्शन हो रहा होगा। समझ लग रही बात, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो जो चेंज हो है अपने पास, जो चेंज है वो अपने पास पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव हो सकता है। चेंज कैन बी पॉजिटिव और negative, change can be positive और नेगेटिव। अगर पॉजिटिव चेंज हो रहा है प्रेशर में तो कंप्रेशन को शो कर रहा है, अगर नेगेटिव चेंज हो रहा है प्रेशर में तो रेयरफैक्शन को शो कर रहा है। पॉजिटिव चेंज का मतलब क्या है, प्रेशर इंक्रीज कर रहा है। नेगेटिव चेंज का मतलब क्या है, प्रेशर डिक्रीज कर रहा है। इतना समझ आया, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो देखो इतना समझ लग रही बात, इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? ठीक है, तो मैं सिंपल सा बोल सकता हूं कि अगर तो ऐसा है P final is equal to P initial minus delta P, change negative है तो मैंने माइनस डाल दिया, ठीक है ना, माइनस डेल्टा पी कर दिया, डेल्टा पी तो चेंज है और चेंज क्या है, नेगेटिव, तो इसका मतलब क्या है, ये किसको शो कर रहा है सर, रेयरफैक्शन को, यानी कि फाइनल प्रेशर कम आएगा ना। और अगर तो क्या है अपने पास, चेंज पॉजिटिव है, चेंज क्या है अपने पास, पॉजिटिव है, डेल्टा पी, ठीक है, तो अपने पास किस रीजन को शो कर रहा है सर, कंप्रेशन को कर रहा है, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? ठीक है, इतनी चीज क्लियर है भाई साहब, ठीक है। नॉट नॉट डाल लो, अरे सॉरी नॉट नॉट डाल लो आप यहाँ पे, नॉट नॉट, क्योंकि हम लोग मैक्सिमम चेंज की ही बात कर रहे हैं, ठीक है ना, मैक्सिमम चेंज की ही बात कर रहे हैं हम लोग, किसकी बात कर रहे हैं, मैक्सिमम चेंज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो नॉट नॉट आप डाल लो। देखो भाई साहब समझना मेरी बात को, जो कंप्रेशन वाला रीजन होगा वहां पर तो क्या कर रहा है, प्रेशर इंक्रीज कर रहा है, और जो रेयरफैक्शन वाला रीजन वहां पे प्रेशर क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो भाई साहब चेंज इन प्रेशर का जो मैक्सिमम वैल्यू वो क्या है, डेल्टा पी नोट, यानी कि इतना मैक्सिमम प्रेशर चेंज कर सकता है। अगर इतना मैक्सिमम प्रेशर जो चेंज कर सकता है डेल्टा पी नोट, अगर डेल्टा पी नोट क्या है अपने पास, पॉजिटिव है तो कंप्रेशन को शो कर रहा है, और डेल्टा पी नोट अपने पास क्या है, नेगेटिव है, तो वो किसको शो कर रहा है, रेयरफैक्शन को शो कर रहा है।
तो भाई साहब अगर यहां पे डेल्टा पी नॉट अपने पास पॉजिटिव आ गया तो फाइनल प्रेशर बड़ा होगा इनिशियल प्रेशर से, तो कंप्रेशन को शो करेगा। अगर डेल्टा पी नॉट यहां पर क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, तो फाइनल प्रेशर क्या होगा, इनिशियल प्रेशर से कम होगा, यानी रेयरफैक्शन को शो करेगा। यहां तक कोई दिक्कत किसी को? आपको समझ आ गया? ठीक है ना, इट इज क्लियर है कि नहीं? इट इज क्लियर है कि नहीं? भाई साहब खुद सोचो ना, डेल्टा पी डेल्टा पी नॉट के बराबर है, यहाँ पे मैंने डेल्टा पी लिखा था, ठीक है ना। फिर से मैं P final equal to P initial plus delta P delta P naught लिख, तो मैंने डायरेक्टली लिख दिया, पहले डेल्टा पी लिखा था यहाँ पर, डेल्टा पी किसके बराबर, डेल्टा पी नॉट के बराबर। जब भैया एस जीरो होता है, एस जीरो होता है तो डेल्टा पी किसके बराबर होता है, डेल्टा पी नॉट। यहाँ पे मैंने डेल्टा पी लिखा था तो उसको डेल्टा पी नॉट तो लिख ही सकता हूँ ना, तो पी नॉट पी नॉट कर दिया सर। समझ आया? ठीक है ना प्रभु, कुछ नहीं किया अलग, ठीक है ना, बस थोड़ी सी इंक बचाई है, ठीक है। तो हमको इतना पता चलता है कि सर जब एस की वैल्यू होती है जीरो, जब एस की वैल्यू होती है जीरो, यानी पार्टिकल जब होता है अपनी मीन पोजीशन पर, तो जो चेंज इन प्रेशर होता है वो मैक्सिमम होता है डेल्टा पी नॉट के बराबर, ठीक है, डेल्टा पी नॉट के बराबर तो होता है। चेंज इन प्रेशर मैक्सिमम होता है डेल्टा पी नॉट के बराबर होता है, लेकिन वो delta P naught, delta P naught, but delta P naught can be positive और नेगेटिव, लेकिन डेल्टा पी नॉट पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव हो सकता है। अरे भाई साहब आपको समझ आ रही है मैं क्या बोल रहा हूं? अगर एस की वैल्यू जीरो है तो पार्टिकल कहां पे प्रेजेंट है सर, मीन पोजीशन पे। ये भी पार्टिकल मीन पोजीशन पे, ये भी पार्टिकल मीन पोजीशन पे, ये भी पार्टिकल मीन पोजीशन पर। समझ लग रही है बात? अगर एस की वैल्यू जीरो है तो डेल्टा पी की वैल्यू डेल्टा पी नॉट के बराबर, यानी कि चेंज क्या होगा, मैक्सिमम होगा। अब वो जो मैक्सिमम चेंज है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। समझ लग रही है बात? अब सर फाइनल प्रेशर क्या होगा, initial pressure plus maximum change. अब मैंने बोला ये जो मैक्सिमम चेंज है अपने पास ये पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव हो सकता है। अगर ये मैक्सिमम चेंज पॉजिटिव हुआ तो वहां पर क्या बनेगा, कंप्रेशन बनेगा। अगर ये मैक्सिमम चेंज नेगेटिव हुआ तो क्या बनेगा, रेयरफैक्शन बनेगा। समझ लग रही बात? जैसे मैंने यहाँ पे शो किया हुआ है, पी फाइनल क्या हो जाएगा, P initial minus delta P naught और प्लस। समझ लग रही बात? तो यानी कि एस बराबर जीरो पर, एस बराबर जीरो पर हमको क्या मिलता है, चेंज मैक्सिमम मिलता है, लेकिन वो चेंज क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, तो इसका मतलब एस बराबर जीरो पर अपने को कंप्रेशन रेयरफैक्शन कुछ भी मिल सकता है। यही समझाने की कोशिश करी थी। दोबारा से बोल रहा हूं, एस बराबर जीरो पर पार्टिकल कहां पर, मीन पोजीशन पर। पार्टिकल अगर मीन पोजीशन पे तो जो चेंज होगा प्रेशर में वो क्या होगा, मैक्सिमम होगा। अब वो जो डेल्टा पी नॉट है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब कंप्रेशन है, अगर नेगेटिव है तो रेयरफैक्शन है। लेकिन हमको सर ये तो पता ही नहीं है कि यहां पर कौन से वाले केस में डेल्टा पी नॉट पॉजिटिव है और कौन से वाले केस में डेल्टा पी नॉट नेगेटिव है, यानी कहां पर किस वाले पॉइंट पर। जैसे ये वाला पॉइंट को मैं बोल देता हूं फर्स्ट पॉइंट, इसको बोलते हैं सेकंड पॉइंट, इसको थर्ड पॉइंट। सर किस वाले केस में कंप्रेशन और किस वाले केस में रेयरफैक्शन है, इतना तो पता है। अगर एस बराबर जीरो है तो it It, it can be compression और रेयरफैक्शन। कंप्रेशन और रेयरफैक्शन कुछ भी हो सकता है ना भाई, क्योंकि इतना तो पता है एस बराबर जीरो पर डेल्टा पी नॉट मैक्सिमम होगा। अब डेल्टा पी नॉट क्योंकि पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, तो कंप्रेशन रेयरफैक्शन कुछ भी हो सकता है। तो एस बराबर जीरो, कौन से एस बराबर जीरो पर कंप्रेशन है और कौन से एस बराबर जीरो पर रेयरफैक्शन है सर, ये नहीं पता। समझ लग रही बात? क्योंकि एस बराबर जीरो पर जब डिस्प्लेसमेंट जीरो होती है, यानी कि पार्टिकल मीन पोजीशन पर होता है, तो अपने पास कंप्रेशन भी हो सकती है और रेयरफैक्शन भी होती है। अगर आपको इतनी बात जो मैंने चिल्ला चिल्ला के बोली है, अगर आप लोगों को समझ आई तो प्लीज कमेंट में बताओ मेरे को कि आप लोगों को इतनी चीज समझ में आई है, ठीक है। मैं पहले बोल रहा हूं इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सिर्फ अच्छे बच्चों के लिए है जो कि हर चीज करके जाते हैं। समझ लग रही है बात, कुछ भी नहीं छोड़ते। अगर आप अच्छे बच्चे हो तो आप भी करके जाओ, वो बात अलग है, इंपॉर्टेंट नहीं, आज तक नहीं आया, ठीक है ना। समझ लग रही बात? तो देखो मैंने बोला था ना कि आपको मैं इस चैप्टर में बताता रहूंगा कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ये कतई इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ध्यान से सुनने वाली बात क्या है, एस बराबर जीरो क्या है, यानी कि मीन पोजीशन में पार्टिकल है, तो वहां पर कंप्रेशन रेयरफैक्शन कुछ भी हो सकता है, क्योंकि चेंज क्या है अपने पास मैक्सिमम है, वो पॉजिटिव हो सकता है नेगेटिव, अगर पॉजिटिव होगा तो कंप्रेशन होगा, नेगेटिव होगा। तो हमको सर ये नहीं पता चल रहा है वन टू थ्री पॉइंट में सब पे क्या है, पार्टिकल मीन पोजीशन पे, एस की वैल्यू जीरो है, तो किस पे कंप्रेशन है किस पे रेयरफैक्शन है। देखो अब बात करते हैं फील वाली बात, फील वाली बात, फील वाली बात तो आपको फील आएगी। खुद सोचो कि जब क्या होता है अपने पास कंप्रेशन होता है तो पार्टिकल्स कहां पे होते हैं, पास पास में होते हैं एक दूसरे के, इस तरीके से फील करना। तो जितने भी आस पड़ोस के पार्टिकल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, पास में आ जाते हैं, ठीक है ना। समझो ये वाला जो पार्टिकल है, ये वाली जो लाइन है, इस लाइन वाले जितने भी पार्टिकल्स हैं वो सारे क्या है अपने पास मीन पोजीशन पर है। ये वाले पार्टिकल्स जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हैं, मीन पोजीशन पर हैं, यानी इन सबका एस क्या है, जीरो है, ठीक है ना। और हुआ क्या है कि जो आस पड़ोस के पार्टिकल्स हैं वो पास में आ गए हैं, तभी तो डेंसिटी बढ़ जाएगी इस रीजन में, ये कंप्रेशन वाला रीजन हो जाएगा। और रेयरफैक्शन वाले रीजन में क्या होगा सर, पार्टिकल्स खुले खुले पड़े होंगे। सर ये वाला जो पार्टिकल है ये भी क्या है, एस बराबर जीरो लाइन को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पर भी पार्टिकल कहां पर है, अपनी मीन पोजीशन पर ही। बेटा कंप्रेशन में ये जो पार्टिकल्स हैं जो कि हरे हरे से बनाए, ये सारे अपनी मीन पोजीशन पर हैं। ऑसिलेट तो ये भी कर रहे हैं लेकिन इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर अपनी मीन पोजीशन पर है। और बाकी जितने भी पार्टिकल्स थे लेफ्ट वाले राइट वाले वो उसके पास में आ गए हैं, कंप्रेस कर दिया, देखो ऐसे करके, तो कंप्रेशन रीजन बन गया। ये वाले पार्टिकल्स क्या है, अपनी मीन पोजीशन पर ही हैं इस इंस्टेंट पर, लेकिन ये जो पास पास के पार्टिकल तो दूर चले गए हैं, तो ये जो रीजन हो गया अपने पास, ये जो रीजन हो गया अपने पास, ये एक तरह से रेयरफैक्शन हो गया। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, कंप्रेशन में जो आस पड़ोस के पार्टिकल्स है वो पास में आते हैं, यानी कि जो इस साइड वाले पार्टिकल्स है, लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्टिकल्स वो इधर जाते हैं, राइट हैंड साइड वाले पार्टिकल्स इधर आते हैं, ऐसा हो रहा है। कंप्रेशन में क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्टिकल सर इधर चले जाते हैं, राइट हैंड साइड वाले पार्टिकल सर इधर चले जाते हैं, तभी दूर दूर हो जाते हैं। समझ लग रही बात, इतनी क्लियर है कि नहीं? तो ये फील वाली बात है बेटा, फील वाली बात है। हो क्या रहा होता है अपने पास, हो क्या रहा होता है भैया, कुछ पार्टिकल तो ऐसे होंगे ना जिसे किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर मीन पोजीशन पर होंगे, क्योंकि पार्टिकल तो ऑसिलेट कर रहे हैं, कुछ पार्टिकल्स ऐसे होंगे जो पर्टिकुलर इंस्टेंट पर मीन पोजीशन पर होंगे, वो ये वाले हैं, और बाकी पार्टिकल्स क्या हो गए, राइट एंड लेफ्ट वाले पास पास में आ गए, तो कंप्रेशन बन गया। यहां पर ये वाले पार्टिकल्स मीन पोजीशन पर हैं, कुछ पार्टिकल्स हैं वो दूर चले गए, ठीक है ना। तो सर कंप्रेशन कब होता है, जब लेफ्ट वाले पार्टिकल किधर आ रहे हो, इस डायरेक्शन में आ रहे हो, ठीक है ना। यानी कि कंप्रेशन के केस में क्या होता है अपने पास कि सर लेफ्ट वाले पार्टिकल्स, लेफ्ट पार्टिकल्स किधर जा रहे हो सर, इस डायरेक्शन में जा रहे हो, यानी कि पॉजिटिव की तरफ जा रहे हो, ठीक है ना। और राइट वाले पार्टिकल्स किस डायरेक्शन में जा रहे हो सर, नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहे हो, देखो नेगेटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है ना। कंप्रेशन में ये होता है अपने पास, ऐसा तो हो रहा है जो मैंने आपको दिखाया है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना। और रेयरफैक्शन में सर क्या हो रहा होता है, रेयरफैक्शन में क्या हो रहा था, बड़ा बहुत तसल्ली से समझा रहा हूं एक एक चीज, सर नाक मत कटा देना बस मेरी। रेयरफैक्शन, रेयरफैक्शन में क्या होता है सर, रेयरफैक्शन में क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड वाले और दूर जा रहे होते हैं, राइट हैंड साइड वाले और दूर जा रहे होते हैं, यानी कि लेफ्ट पार्टिकल्स, जो लेफ्ट हैंड साइड वाले पार्टिकल्स होते हैं भाई साहब, ये मीन पोजीशन के जो लेफ्ट वाले पार्टिकल्स वो ये वाले पार्टिकल्स की बात कर रहा हूं मैं, और राइट पार्टिकल्स का मतलब इन पार्टिकल्स की बात कर रहा हूं। समझ लग रही बात ना? मीन पोजीशन के लेफ्ट वाले पार्टिकल्स यानी इनकी बात कर रहा हूं, राइट वाले पार्टिकल्स यानी कि इनकी बात कर रहा हूं, ठीक है। तो लेफ्ट पार्टिकल्स किधर जा रहे होते हैं सर, लेफ्ट पार्टिकल्स जा रहे होते हैं अपने पास नेगेटिव डायरेक्शन में, इसको पॉजिटिव डायरेक्शन मान लो, इसको नेगेटिव डायरेक्शन मान लो, ठीक है। लेफ्ट वाले पार्टिकल्स जो लेफ्ट वाले पार्टिकल्स हैं वो तो और इधर जा रहे हैं नेगेटिव डायरेक्शन में, और जो राइट वाले पार्टिकल्स हैं वो किधर जा रहे हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन में। राइट पार्टिकल्स वो किधर जा रहे हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन में, ठीक है ना। समझ लग रही है बात, ठीक है ना। तो ये फील वाली बात है। अब सर फील वाली बात हमको समझ आ गई, अब ग्राफ से बताओ सर, ग्राफ से कौन सा वाला पॉइंट कंप्रेशन होगा, कौन सा वाला रेयरफैक्शन होगा। देखो सर ये है मीन पोजीशन, ये वाले जो पार्टिकल्स हैं सर ये तो हो गए लेफ्ट वाले पार्टिकल्स, इधर पे जो पार्टिकल्स लाई करेंगे वो हो गए राइट वाले। तो देखते हैं सर क्या हो रहा है। अगर आप देखोगे तो सर ये जो लेफ्ट वाले पार्टिकल्स हैं इन सबके अगर मैं डिस्प्लेसमेंट देखूं तो सर डिस्प्लेसमेंट तो ऊपर की तरफ है, और ऊपर की तरफ तो हम तो पॉजिटिव लेते हैं, तो सबकी डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ है यानी कि पॉजिटिव डायरेक्शन में है। और जो राइट वाले पार्टिकल्स हैं, राइट वाले पार्टिकल्स हैं, जो ये वाले पार्टिकल्स हैं, इन सबकी डिस्प्लेसमेंट सर किधर है, नेगेटिव की तरफ, सर नेगेटिव की तरफ। यानी कि लेफ्ट वाले पार्टिकल्स, यानी कि ये समझो दिमाग में, दिमाग में इमेज बनाओ तुरंत ही, मीन पोजीशन के पार्टिकल्स, सर ये मीन पोजीशन के पार्टिकल्स, लेफ्ट वाले पार्टिकल्स की डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव यानी कि इधर, राइट वाले पार्टिकल्स की सर डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव डायरेक्शन है कि इधर। अरे भाई साहब कंप्रेस कर रहे हैं, यानी यहां पर क्या होगा, कंप्रेशन होगा। बेटा अगर फील आई तो मेरे को बता दो भाई कमेंट सेक्शन में, अगर तुम्हें इसकी फील आ गई कि भाई साहब यहां पर कंप्रेशन होगा, फील से अगर तुम्हें समझ आ गया कि यहां पर कंप्रेशन होगा तो मुझे बता दो। बेटा चेंज इन प्रेशर तो मैक्सिमम होता ही है। अब चेंज जो हुआ है, जो मैक्सिमम चेंज हुआ वो पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। अगर मैक्सिमम चेंज पॉजिटिव आया है अपने पास तो कंप्रेशन आ जाएगा वहां पर, जहां पे मैक्सिमम चेंज क्या आया अपने पास नेगेटिव आया, वहां पे रेयरफैक्शन आ जाएगा। तो फील से समझ आया, ठीक है भाई साहब। ये, ये जो ग्राफ है ये इससे ऊपर है ना तो पॉजिटिव है डिस्प्लेसमेंट, और देखो इससे नीचे तो नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब देखो इस वाले पे बताओ, टू वाले पॉइंट पे, टू वाले पॉइंट पे सर, टू वाले पॉइंट के सर ये वाले पार्टिकल हैं अपने पास, लेफ्ट वाले या वाले राइट वाले। लेफ्ट वाले जा रहे हैं नेगेटिव की तरफ सर, लेफ्ट वाले जा रहे हैं नेगेटिव की तरफ, राइट वाले जा रहे हैं सर पॉजिटिव की तरफ। तो sir feel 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 वापस से मीन पोजीशन वाले पार्टिकल ऐसे रहे, लेफ्ट वाले पार्टिकल यानी कि इस साइड वाले पार्टिकल जा रहे हैं सर नेगेटिव की तरफ, सर इस साइड, और जो राइट वाले पार्टिकल जा रहे हैं पॉजिटिव सर इस साइड। तो पार्टिकल ऐसे जा रहे हैं, दूर दूर जा रहे हैं, तो यानी कि टू वाले पॉइंट पे क्या हो रही होगी सर, टू वाले पॉइंट पे हो रही होगी कंप्रेशन। अरे समझ लगी बात, अरे समझ लगी बात कि नहीं लगी, पहले ये मेरे को बताओ। तो टू वाले पॉइंट पे क्या हो रहा है, रेयरफैक्शन हो रहा है। बेटा हमेशा याद रखना, जब भी अपने पास, जब भी अपने पास पार्टिकल्स क्या होंगे, मीन पोजीशन पर होंगे, तो वहां पर या तो कंप्रेशन वाला होगा या रेयरफैक्शन वाला होगा। समझ लग रही बात? या तो वहां पे कंप्रेशन वाला होगा या रेयरफैक्शन वाला होगा। अब कहां पे कंप्रेशन होगा, कहां पे रेयरफैक्शन होगा, वो आप ग्राफ के अकॉर्डिंग मेरी समझ से आप देख लोगे, फील से देख लोगे, ठीक है ना। क्योंकि देखो यहां पर क्या है, यहां पे लेफ्ट वाले पार्टिकल्स पॉजिटिव की तरफ, समझो ये पार्टिकल्स है मीन पोजीशन पे, ये समझो मेरा हाथ मीन पोजीशन, इधर वाले पार्टिकल्स, लेफ्ट वाले पार्टिकल्स पॉजिटिव इधर आ रहे हैं, और राइट वाले पार्टिकल सर ये वाले पार्टिकल नेगेटिव तरफ, यानी इधर जा रहे हैं, आहा पास में आ रहे हैं, पास में आ रहे हैं, डेंसिटी बढ़ रही है, कंप्रेशन। यहां पर मीन पोजीशन वाले पार्टिकल्स सर राइट वाले पार्टिकल्स नेगेटिव में जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, और राइट वाले पार्टिकल सर, राइट वाले पार्टिकल सर पॉजिटिव में जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, तो यानी दूर दूर जा रहे हैं, यानी कि रेयरफैक्शन। अगर आप लोगों को समझ आया है तो मुझे प्लीज बताओ कि आपको फील हुई है बात, फील वाली बात से अगर आपको बात फील हुई है, ठीक है ना। पूरा खोल खोल के पढ़ा दिया बेटा, पूरा खोल खोल के, इससे ज्यादा नहीं आएगा, इससे ज्यादा ना पूछा जाएगा। मैं तो कहता हूं यही आ जाए वही बहुत है, इतना भी नहीं आया आज तक। लेकिन हम हर साल क्या करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं कि क्या पता आ जाए, बेटा आज तक का रिकॉर्ड आया नहीं है, ठीक है, लेकिन क्या पता आ जाए, ठीक है ना, बस इसी उम्मीद में। लेकिन बेटा अगर मैं बताता हूं होता क्या है कि इंडिया के 99% बच्चे इसे छोड़ के जाते हैं, 99% बच्चे अगर पढ़ते भी तो ढंग से नहीं पढ़ते, ठीक है, कुछ 1% बच्चा ही करके जाता है, ठीक है। अगर मान लो सवाल आ गया तो मैं बता रहा हूं बेटा ये रैंक चेंजर होगा, रैंक चेंज कर देगा तुरंत ही, ठीक है। चलो उम्मीद है आप लोगों को समझ आई होगी फील वाली बात। तो अगर आपको समझ आई है फील वाली बात तो कमेंट्स में जरूर बताना कि फील वाली बात आपको समझ आई है। चलो अब देखो, अब जो मैं करने जा रहा हूं बेटा वो उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जितना आपके लिए NEET का एग्जाम क्रैक करना। बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं, जो मैं अभी कराने जा रहा हूं वो उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जितना आपके लिए NEET का एग्जाम क्रैक करना। इसका मतलब अगर आप पेपर में जाओगे तो आपको यह सवाल मिलेगा ही मिलेगा, चांस ही नहीं है कि आए ना, चांस ही नहीं है। तो ये जो मैं कराने जा रहा हूं ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज होने जा रही है, उसे हम लोग कहते हैं क्या, organ pipe. बेटा फेवरेट है, फेवरेट organ pipes. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट हो रहा है organ pipe. ध्यान से, तसल्ली से अपने दिमाग के घोड़े खोल कर पढ़ें, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज स्टार्ट हो रही है। और अगर आपको पिछली क्लास में अगर स्ट्रिंग वाला समझ आया है, both fixed and stationary waves बन रही थी, या अपने पास एक एंड फिक्स्ड एक एंड फ्री में जो स्टेशनरी वेव्स बन रही थी, अगर आपको वो समझ आया तो आप यार तो उड़ा दोगे ऐसे। क्यों सर, कैसे उड़ा देंगे? क्योंकि जैसे अपने पास ट्रांसवर्स में, ट्रांसवर्स वेव्स के केस में स्टेशनरी वेव्स बनती हैं, वैसे अपने पास Longitudinal वेव्स में भी स्टेशनरी वेव्स बनती हैं, ठीक है ना। जैसे अपने पास स्ट्रिंग में क्या होती थी, स्टेशनरी वेव्स बनती थी, वैसे अपने पास क्या होगा, यहाँ पे पाइप में स्टेशनरी वेव्स बनेंगी। उस पाइप को हम लोग organ pipe बोलते हैं। अब अपने पास organ pipe दो टाइप के होते हैं, एक होता है अपने पास, एक होता है अपने पास क्लोज्ड organ pipe और दूसरा होता है अपने पास ओपन organ pipe. कौन सा organ pipe? Open organ pipe. समझ लग रही है यह बात आपको? एक होता है अपने पास क्लोज्ड organ pipe, एक होता है अपने पास ओपन organ pipe. एक होता है क्लोज्ड organ pipe, एक होता है अपने पास ओपन organ pipe. ठीक है, ये क्लियर है? जी सर बिल्कुल क्लियर है। क्लोज organ pipe और ओपन organ pipe. अब सर क्या है अपने पास क्लोज organ pipe में और क्या है अपने पास ओपन organ pipe में? देखो क्लोज्ड organ pipe की सबसे पहले बात करें बेटा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा, सबसे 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 ज्यादा और organ pipe से सबसे ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है वो है क्लोज organ pipe. ठीक है, क्लोज्ड organ pipe क्या है सर? क्लोज्ड organ pipe अपने पास एक सिलेंडर, सिलेंड्रिकल ट्यूब होगा जिसका एक एंड क्या होगा, बंद होगा, समझो ये एंड बंद है और एक एंड खुला होगा, इसी को हम लोग क्लोज्ड कहते हैं। सर पूरा क्यों नहीं क्लोज्ड है बेटा? अगर पूरा क्लोज कर देंगे तो साउंड कहां से भेजोगे? ठीक है ना, इतनी क्लियर है कि? तो सर ये अपने पास एक क्लोज organ pipe है और यहां पे हम लोग क्या करते हैं, ट्यूनिंग फोर्क। एक ट्यूनिंग फोर्क क्या होती है सर? ऐसे करके होता है अपने पास, ठीक है ना, इसकी एक फिक्स फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है ना। हम लोग क्या करते हैं, ट्यूनिंग फोर्क को यहां पे लेके आते हैं, मतलब कहीं पे टन से मार के इसके पास लेके आते हैं, ठीक है, बात है। तो वो क्या करते हैं, जो भी साउंड प्रोड्यूस कर रही होती है, स्टेशनरी वेव्स बन रही होती है, वो सब चीजें हो रही होती है अपने पास। तो बेसिकली होता क्या है अपने पास, सुनना मेरी बात को ध्यान से। अगर हम लोग ट्यूनिंग फोर्क लेके आए ऐसे करके, हम लोग ट्यूनिंग फोर्क कैसे करते हैं, हम लोग कैसे टक से मारते हैं, वो वाइब्रेट करने लग पड़ता है और इसके पास में लेके आते हैं, जो खुला वाला है ना उसके पास लेके आते हैं, ठीक है ना। तो उसकी वजह से क्या बन रही होती है इसके अंदर, यहाँ पे एयर कॉलम है, ये एयर है ना, यहाँ पे एयर भरी है, यहाँ पे एयर भरी है, पूरे हवा है, यहाँ पे क्या बन रही होती है, स्टेशनरी वेव्स बन रही होती है, ठीक है ना। और इसमें स्टेशनरी वेव्स बिल्कुल वैसे बनेगी, इसमें स्टेशनरी वेव्स बिल्कुल वैसे बनेंगी जैसे अपने पास स्ट्रिंग के केस में one end fixed and one end free में बनती थी, वन एंड फिक्स्ड में वन एंड फ्री में। यानी कि इसमें जो सबसे बेसिक वाली बनती है अपने पास, सबसे बेसिक वाली जो बनती है अपने पास, क्योंकि यहां से तो बंद है, ठीक है ना, और यहां से खुला हुआ है, तो जहां से बंद है वहां पे बनती है नोड, और जहां पे खुला हुआ वहां पे तो हमेशा क्या बनेगी, एंटी नोड। तो सर सबसे बेसिक क्या बना सकते हो? सर सबसे बेसिक ये बना सकते हैं हम लोग इस तरीके से। यानी कि हम लोग ट्यूनिंग फोर्क को लेके आए, ठीक है ना, ट्यूनिंग फोर्क यहां पे वाइब्रेट कर रहा है, कहां पे वाइब्रेट कर रहा है सर? इसके ओपन वाला है ना साइड, वहां पे वाइब्रेट कर रहा है, उसकी वजह से जो भी स्टेशनरी वेव बन रही है वो इस शेप की बन रही है। और ये बेसिक वाली बनाई है मैंने, एकदम बेसिक बेसिक स्टेशनरी वेव। समझ लग रही है बात आपको? ठीक है, बेसिक बनाई एकदम बेसिक। तो ये तो बेसिक वाला है सर, बेसिक वाला। मान लेते हैं कि ये जो अपने पास पाइप है इसकी लेंथ क्या है अपने पास, एल है, वही काम करना सेम। तो सर एंटी नोड और नोड के बीच की जो दूरी होती है वो तो कितनी होती है सर, लैम्डा बाय फोर, हमने सीखा था। तो लैम्डा कितना हो गया, फोर एल हो गया, ठीक है ना। लैम्डा अगर फोर एल हो गया तो अपने पास जो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, जो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी अपने पास, वो फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी अपने पास सर, वी बाय लैम्डा होता है फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी अपने पास वी अपॉन लैम्डा की वैल्यू कितनी है, फोर एल। देखो वही आंसर आ रहा है, कल भी यही तो आंसर आ रहा था बेसिक वाले का। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कहते हैं इसको, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। और मैंने आपको यह भी बताया था जो भी v बाय फोर एल के आगे नंबर लिखा होगा, यहां पे तो वन लिखा हुआ है एक तरह से, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फर्स्ट हार्मोनिक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, फर्स्ट हार्मोनिक भी बोलते हैं। तो ये तो सर बेसिक था, अब बेसिक के अलावा भी बन सकते हैं अपने पास। सर कैसे बन सकते हैं, बिल्कुल देखो इतना तो पक्का है कि सर जहां पर ओपन है, ओपन एंड है, यानी कि यहां पर, और ये तो क्लोज है, यहां पे तो नोड बनेगा, लेकिन इसमें यह पॉसिबिलिटी भी तो हो सकती है। ऐसा भी तो हम लोगों ने one end fix one end free में बनाया था, करा था कि नहीं करा था। मान लेते हैं लेंथ क्या है, लेंथ क्या है अपने पास, एल है, लेंथ क्या है, एल है। तो देखो उसी organ pipe में, एल लेंथ के organ pipe में हम लोगों ने क्या किया, इस टाइप की शेप बना दी, ठीक है ना, स्टेशनरी वेव्स की, यानी कि जो बेसिक था उसके अलावा एक लूप और डाल दिया, ठीक है। तो सर ये तो नोड हो गई अपने पास, एंटी नोड से नोड की दूरी लैम्डा बाय फोर, ठीक है ना, यानी कि ये जो दूरी हो गई अपने पास यहां से लेकर यहां तक, ये तो हो गई लैम्डा बाय फोर, और नोड और नोड के बीच की दूरी कितनी होती है, लैम्डा बाय टू होती है, ठीक है ना। तो अपने पास टोटल लेंथ कितनी होगी सर, टोटल लेंथ होगी lambda by four plus lambda by two, lambda by four plus lambda by two, ये तो एल हो गया, तो एल की वैल्यू कितनी होगी, थ्री लैम्डा बाय फोर, तो लैम्डा की वैल्यू कितनी होगी, फोर एल बाई थ्री। समझ लग रही है बात? तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वी बाय लैम्डा, तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ गई, three V by four L. Hello sir, इसको क्या बोलेंगे सर, ये तो बेसिक नहीं है, इसको क्या बोलेंगे सर, इसको बोलेंगे third harmonic. V by four L के साथ क्या है, थ्री है, तो थर्ड हार्मोनिक। और कौन सा ओवरटोन बोलेंगे सर, बेसिक के अलावा, ये बेसिक है, इसके अलावा एक लूप एक्स्ट्रा है, तो इसको फर्स्ट ओवरटोन बोलेंगे। ओवरटोन का मतलब एक्स्ट्रा कितने लूप्स हैं बेसिक के अलावा, फर्स्ट ओवरटोन, ठीक है ना। सिमिलरली अगर अपने पास क्या हो जाए, सिमिलरली अगर अपने पास क्या आ जाए, ऐसा बन जाए, ये एल लेंथ है इस टाइप से, तो भाई कर सकते हो ना, ये नोड, यहाँ पे एंटी नोड, और कौन कौन सी नोड्स बन गई सर? यहाँ पे एक नोड बन गई, यहाँ पे नोड बन गई। इस बार बेसिक के अलावा कितने लूप्स एक्स्ट्रा हैं सर? दो लूप्स एक्स्ट्रा हैं। ये हो गया लैम्डा बाई फोर, ये हो गया लैम्डा बाई टू, और ये भी हो गया लैम्डा बाई टू। तो lambda by four plus lambda by two plus lambda by two. अरे भाई साहब एंटी नोड नोड के बीच की दूरी lambda by four, node node के बीच की दूरी lambda by two, node node के बीच की दूरी लैम्डा बाई टू, ये तो हो गया एल के बराबर। तो एल की वैल्यू कितनी होगी सर? फाइव लैम्डा बाई फोर। तो लैम्डा की वैल्यू फोर एल बाई फाइव। तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई सर? फ्रीक्वेंसी हो गई वी बाई लैम्डा, तो यानी कि five V by four L. देखो भाई साहब इसको क्या बोलेंगे सर? इसको बोलेंगे fifth harmonic. V by four L के साथ में क्या है? फाइव है ना, तो जो भी वी बाई फोर एल के साथ हो वो हार्मोनिक में चला जाता है, ठीक है। तो क्या बोलेंगे इसको सर? इसको बोलेंगे हम लोग फिफ्थ हार्मोनिक। और कौन सा ओवरटोन सर? ओवरटोन तो देखते हैं कि बेसिक के अलावा कितने लूप्स हैं सर। ये बेसिक है, उसके अलावा दो लूप्स हैं, तो कौन सा ओवरटोन सर? सेकंड ओवरटोन, दो लूप्स एक्स्ट्रा है ना ओवरटोन। समझ लग रही है बात? ठीक है। तो आप देख रहे हो यहां पर जो फ्रीक्वेंसीज आ रही हैं वो ऑड आ रही हैं। V by four L I, उसके बाद three V by four L I, इसके बाद five V by four L I. इसमें इवन हार्मोनिक्स नहीं होते, यानी कि second harmonic, fourth harmonic, sixth harmonic, eighth harmonic नहीं होता। यहां पे सारे के सारे कौन से हार्मोनिक होते हैं अपने पास? ऑड हार्मोनिक्स होते हैं, ऑड हार्मोनिक्स होते हैं इसमें, ठीक है। तो वैसे ही अगर अपने पास समझो इस टाइप की है, अगर एन लूप्स बन रहे हैं अपने पास, ठीक है, एन लूप्स का मतलब बेसिक को इंक्लूड करके, बेसिक को इंक्लूड कर रहे हैं, इंक्लूडिंग बेसिक। बेसिक वाला देखने में लूप तो नहीं, लेकिन मैं इसको लूप बोल रहा हूं। अब मैं आधा लूप तो बोलूंगा नहीं, तो मैं इसको अगर लूप बोल रहा हूं, एक लूप, दो लूप, तीन लूप, चार लूप, तो इसको भी एक लूप कंसीडर कर रहा हूं मैं, इसको मैं बेसिक लूप बोल रहा हूं, ठीक है, इंक्लूडिंग बेसिक, ठीक है ना, बेसिक वैल्यू को भी मैं कर रहा हूं। एन लूप्स बोल रहा हूं, जैसे कि इसको मैं बोल रहा हूं, जैसे इसको मैं बोल देता हूं, जैसे आपको सर लूप कैसे बोल सकते हो, इसको मैं फर्स्ट लूप बोल रहा हूं, वैसे लूप नहीं बन रहा, पूरा बंद नहीं हो रहा ना, लेकिन मैं क्या बोलूं, इसको आधा लूप बोलने में अच्छा नहीं लगता, ठीक है ना, तो लूप बोल लो। ये एक लूप है, ठीक है, ये दो लूप है, यानी कि बेसिक लूप को हटा के एक एक्स्ट्रा लूप है, तो इसलिए फर्स्ट ओवरटोन। बेसिक लूप को हटा के दो एक्स्ट्रा है, इसलिए दो ओवरटोन। यानी कि एक तरह से इसमें एन की वैल्यू क्या हो गई, यानी कि नंबर ऑफ लूप्स क्या है, वन है, इसमें नंबर ऑफ लूप्स क्या है एक तरह से टू है, इसमें नंबर ऑफ लूप्स इसमें क्या है टोटल में थ्री है, बेसिक को इंक्लूड करके ना, ठीक है। जब मैं एन बोल रहा हूं ना तो एन में बेसिक को भी इंक्लूड कर रहा हूं नंबर ऑफ लूप्स में। यहां पे एन लूप्स इसका मतलब इंक्लूडिंग बेसिक, ठीक है। तो इसके लिए फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी सर, इसके लिए फ्रीक्वेंसी ऑड ही आएगा आंसर, तो वो क्या आ जाएगी two N minus one V by four L, ठीक है। यहाँ पे एल क्या है अपने पास, एल है अपने पास लेंथ, एल क्या अपने पास length of the organ pipe, organ pipe की क्या है अपने पास लेंथ है, ठीक है ना। इसको कौन सा हार्मोनिक बोलेंगे सर? इसको बोलेंगे two n minus one harmonic. जो भी वी बाई फोर एल के साथ में होता है वो हार्मोनिक हो जाता है। जैसे कभी थ्री आ रहा था तो थर्ड हार्मोनिक था, कभी फाइव आ रहा तो फिफ्थ हार्मोनिक, अभी टू एन माइनस वन है। एन की वैल्यू कैसे स्टार्ट करनी सर? एन की वैल्यू वन से स्टार्ट करनी, क्योंकि एक लूप से स्टार्ट करोगे, दूसरा, तीसरा, चौथा, अलग अलग ऐसे चलते रहोगे, ठीक है ना। समझ लग रही बात? बट नंबर ऑफ लूप्स कितने हो सकते हैं? एक, दो, तीन, चार, लेकिन जो अपने पास फ्रीक्वेंसी आएगी वो हमेशा ऑड ही आएगी, ठीक है ना, ऑड फ्रीक्वेंसीज मिलती है अपने को। और कौन सा ओवरटोन सर? बेसिक के अलावा टोटल लूप्स कितने हैं सर? एन लूप्स हैं, जिसमें बेसिक भी इंक्लूडेड है। तो बेसिक के अलावा कितने एक्स्ट्रा हो गए सर? बेसिक के अलावा एन माइनस वन एक्स्ट्रा है, तो कौन सा ओवरटोन? एन माइनस वन ओवरटोन, ठीक है ना। जब मैं एन लूप्स बोल रहा हूं तो इसमें बेसिक भी इंक्लूड है, तो बेसिक के अलावा कितने एक्स्ट्रा है सर? एन माइनस वन है, तो एन माइनस वन ओवरटोन। तो अगर आप देखो तो सर जो फर्स्ट फ्रीक्वेंसी आई थी वो आई थी अपने पास वी बाई फोर एल, ठीक है ना, यानी कि ये वाली। सेकंड फ्रीक्वेंसी आई कंसेक्यूटिव, इसे कहते हैं कंसेक्यूटिव, यानी कि ये पहली है तो उसके बाद जो दूसरी क्या बन सकती है सर? ये पहली तो कंसेक्यूटिव में जो दूसरी आई थी वो कितनी आएगी? Three V by four L, sir ये आ सकती है। उसके बाद कंसेक्यूटिव क्या आ सकती है sir? Next five V by four L, ये आ सकती है अपने पास कंसेक्यूटिव। उसके बाद नेक्स्ट क्या आ सकती है सर? नेक्स्ट क्या आ सकती है? वो आ सकती है seven V by four L. तो अगर आप देखोगे तो फ्रीक्वेंसीज की अगर आप रेशियो देखो, जो कंसेक्यूटिव फ्रीक्वेंसीज की रेशियो देखो आप, तो कंसेक्यूटिव फ्रीक्वेंसीज की अगर आप रेशियो देखोगे तो वो आपको ऑड नंबर्स की रेशियो में आएंगे। यानी कि अगर मैं आपको बोलूं F one is to F two is to F three is to F four, तो ये एक तरह से अपने पास क्या है, one is to three is to five is to seven, और भी होते तो is to nine is to eleven. यानी कि अपने पास यहां पर, अपने पास यहां पर जो फ्रीक्वेंसीज की जो रेशियोज आती हैं वो क्या आती हैं अपने पास, ऑड नंबर में आती हैं। किसमें आती हैं? ऑड नंबर में आती हैं, ठीक है, दिस क्लियर है, ठीक है। अब एक टर्म आती है यहां पर रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। कौन सी फ्रीक्वेंसी? रेजोनेंस। रेजोनेंस का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस का मतलब क्या होता है?
जब फ्रीक्वेंसी क्या कर जाए, मैच कर जाए, फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए। अब वो कब बोलेगा, वो ऐसे बोलेगा एक ट्यूनिंग फोर्क है, उसको जो हम लोग लेके आए किसी organ pipe के पास और रखा, तो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी और क्या जो अपने पास organ pipe है उसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर गई। अब देखो हो सकता है कि भाई साहब कि अपने पास ये समझो एक ट्यूनिंग फोर्क, ये समझो अपने पास एक organ pipe है, ठीक है ना, ये organ pipe है अपने पास, ठीक है। अब हो सकता है कि ये जो ट्यूनिंग फोर्क है इसकी फ्रीक्वेंसी कुछ हो एफ, बोल लेते हैं एफ हर्ट्ज होगी। तो जब मैं लेके आया तो इसकी फ्रीक्वेंसी, ये जो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी ये क्या पता फिफ्थ हार्मोनिक से मैच कर रही हो, किसे मैच कर रही हो, फिफ्थ हार्मोनिक की फ्रीक्वेंसी से मैच कर रही हो, ठीक है ना। अगर वो फिफ्थ हार्मोनिक की फ्रीक्वेंसी से मैच कर रही होगी तो किस टाइप की शेप बनेगी सर, इस टाइप की शेप बनेगी अंदर, ठीक है ना। तो उसे बोल देंगे रेजोनेंस। तो ऐसे बोलेगा कि भाई साहब आप एक ट्यूनिंग फोर्क लेके आए और जो ट्यूनिंग फोर्क है उसकी जो रेजोनेंस हो रही है वो फिफ्थ हार्मोनिक से हो रही है। किससे हो रही है सर, फिफ्थ हार्मोनिक से हो रही है, ठीक है ना। यानी कि ट्यूनिंग फोर्क की जो फ्रीक्वेंसी है, जिस फ्रीक्वेंसी ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट कर रहा है और जिस फ्रीक्वेंसी से स्टेशनरी वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं, इनकी जो अपने पास फ्रीक्वेंसी है वो क्या कर गई है, मैच कर गई है। तो उसे आप बोलोगे रेजोनेंस बोलोगे, ठीक है ना, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो यानी कि जो एफ की वैल्यू हो जाएगी वो किसके बराबर हो जाएगी, five B by four L के बराबर हो जाएगी। यानी कि जो ट्यूनिंग फोर्क की जो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, five B by four L के इक्वल हो जाएगी। समझ लग रही बात कैसे करना है? क्वेश्चन में आएगा, अभी क्वेश्चन कराऊंगा तब समझ आएगा। बोलेगा कि एक organ pipe है अपने पास, उसके पास आप एक ट्यूनिंग फोर्क लेके गए और रेजोनेंस हो गई। अब सर ट्यूनिंग फोर्क की रेजोनेंस तो किसी फ्रीक्वेंसी पे हो सकती है, फर्स्ट फ्रीक्वेंसी पे भी हो सकती है, मतलब फर्स्ट हार्मोनिक पे भी हो सकती है, थर्ड हार्मोनिक पे भी हो सकती है, फिफ्थ हार्मोनिक पे, ऑड हार्मोनिक्स है ना इसमें, तो फर्स्ट हार्मोनिक से भी हो सकती है सर, थर्ड हार्मोनिक से भी हो सकती है, फिफ्थ हार्मोनिक से भी हो सकती है, सेवंथ हार्मोनिक से हो सकती है, हो किससे रही है? तो सवाल में मेंशन करेगा, वो सवाल में मेंशन करेगा कि सर जो अपने पास जो ट्यूनिंग फोर्क है उसकी जो रेजोनेंस है वो फिफ्थ हार्मोनिक से हो रही है, यानी कि ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी किसके बराबर है, जो फिफ्थ हार्मोनिक की जो फ्रीक्वेंसी है उसके बराबर है। समझ लग रही बात? तो रेजोनेंस का मतलब सिंपल क्या होता है, फ्रीक्वेंसी जब मैच कर जाए। किसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए सर, जो ट्यूनिंग फोर्क है और जो अंदर स्टेशनरी वेव्स बन रही हैं organ pipe के, उनकी फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए, ठीक है ना। रेजोनेंस का मतलब क्या होता है सर, रेजोनेंस का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए। रेजोनेंस का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी का मैच करना, कि जैसे फॉर एग्जांपल एक लड़का है एक लड़की है भाई साहब, ठीक है ना, वो रिलेशनशिप में है, अगर उनकी फ्रीक्वेंसी मैच करती है तो भैया बहुत लंबा रिलेशनशिप चलता है, बूढ़े बूढ़े हो जाते साथ में रहते हैं।
लेकिन अगर नहीं चलती है आज के दौर में तो भाई साहब दो मिनट में ब्रेकअप होता है, ठीक है। तो वही चीज है कि फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए। आप जो ट्यूनिंग फोर्क लेके आए हो उसकी फ्रीक्वेंसी, हर ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी फिक्स होती है, लिखी होती है उसके ऊपर 60 हर्ट्ज, 70 हर्ट्ज, 80 हर्ट्ज। अगर आपने देखा हो तो हर ट्यूनिंग फोर्क के ऊपर उसकी फ्रीक्वेंसी लिखी होती है। अब जो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी है और अंदर जो स्टेशनरी वेव्स बन रही हैं, ठीक है, वो कोई भी हार्मोनिक्स की हो सकती है। मान लो फिफ्थ हार्मोनिक्स की कि जो फ्रीक्वेंसी आ रही है वो वही आ रही है निकल के जो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी है, तो उसे बोल देंगे हम लोग रेजोनेंस। उसे क्या बोल देंगे हम? रेजोनेंस। यानी कि जो अंदर फिफ्थ हार्मोनिक्स वाली जो स्टेशनरी वेव्स बन रही हैं उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी से क्या कर गई है, मैच खा गई है। तो इसका मतलब क्या हो गया अपने पास, रेजोनेंस हो गया है। समझ लग रही है बात? तो उम्मीद है आप लोगों को रेजोनेंस का मतलब समझ आ गया होगा। रेजोनेंस का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी का मैच खाना, फ्रीक्वेंसी का मैच खाना। इतनी क्लियर है कि नहीं? इतनी क्लियर है कि नहीं? ठीक है। तो एक अपने पास क्या है, organ pipe, उसके पास अगर आप ट्यूनिंग फोर्क लेके आते हो तो फ्रीक्वेंसी अगर मैच खा जाती है तो हम लोग बोल देते हैं रेजोनेंस, ठीक। अब देखो अपने पास एक चीज आती है जिसको हम लोग कहते हैं रेजोनेटिंग कॉलम। रेजोनेटिंग कॉलम क्या होता है अपने पास? रेजोनेटिंग कॉलम क्या होता है अपने पास? कुछ नहीं, एक डिवाइस होता है जिसमें हम लोग बार बार रेजोनेंस करवा रहे होते हैं। कैसे? जैसे कि समझो अपने पास ये एक ट्यूब है, ठीक है, और यहां पर हम लोगों ने क्या कर रखा है, एक स्कूल में अगर आपने देखा हो, लेकिन तुम लोग तो क्या पता स्कूल गए हो अभी कि नहीं गए हो मुझे पता नहीं, यहाँ पे एक टंकी लगी होती है ऐसे पानी की, ठीक है ना, और इस टैंक से, वाटर टैंक से आप पानी के लेवल को इस ट्यूब में कम ज्यादा कर सकते हो। ये वाटर टैंक है, वाटर टैंक। इस वाटर टैंक की हेल्प से आप, इस वाटर टैंक की हेल्प से आप पानी के लेवल को इस ट्यूब में आप कम ज्यादा कर सकते हो, ठीक है। तो अभी समझो पानी कहां तक है सर? पानी है अभी तक समझो टॉप तक है, पानी है, अब पानी मेरे को समझो पीले पीले से दिखा रहा हूं मैं, पानी कहां तक है सर? अभी पानी है अपने पास टॉप तक है, up to the brim, top तक पानी भरा हुआ है, एकदम झपाझप झपाझप पानी भरा हुआ है। आपने क्या किया, आपने क्या किया, आप एक ट्यूनिंग फोर्क को लेके आए, आपने कहीं टन से मारा और ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट कर रहा होगा, उसको आप लेके आए। जब लेके आए तो देखा रेजोनेंस नहीं हुई। क्यों रेजोनेंस नहीं हुई बेटा? स्टेशनरी वेव ही नहीं बन रही है, कोई रेजोनेंस नहीं हुई। फिर आपने क्या किया, पानी के लेवल को कम करना शुरू किया, पानी को लेवल को आपने धीरे धीरे कम करना शुरू किया। पानी के लेवल जब आप कम कर रहे थे, कम कर रहे थे, कम कर रहे थे, तो इस टाइप से अपने पास बनती जा रही थी। सबसे पहले तो बेसिक ही बनेगी, ऐसे बन रही थी, और पानी का लेवल कम किया तो अपने पास जो बेसिक वाली है वो अच्छे से बन गई। समझो आपने इतना पानी का लेवल कम कर दिया, है ना, इतना कर दिया, और यहां पर क्या बन गई, ये बन गई। तो होगा क्या कि जैसे ही अपने पास ये बेसिक वाली बनी, यानी कि फंडामेंटल बनी, ठीक है ना, फंडामेंटल बनी, तो जैसे ही अपने पास फंडामेंटल बनी वैसे ही फंडामेंटल से क्या हुआ, इस ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी मैच खा गई, ठीक है ना, इस ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी क्या कर गई, मैच खा गई। मान लेते हैं कि इस ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी मैच खा गई, यानी कि आप क्या कर रहे हो, पानी के लेवल को लगातार कम करो, पानी के लेवल को लगातार कम कर रहे हो। तो ये जो चीज है अपने पास, ये क्या है, लेंथ, इसको मैं बोलता हूं एल वन लेंथ। तो जब आपने पानी के लेवल को एल वन लेंथ कम किया, तब जो अपने पास बना, क्या बना अपने पास, बेसिक बना, बेसिक। तो जो बेसिक है अपने पास यानी कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उससे क्या किया, इस ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी मैच कर गई, तो क्या बोल देंगे हम लोग, रेजोनेंस हो गई। यानी कि पहली रेजोनेंस कहां पे हुई सर, एल वन लेंथ पर होगी, ठीक है ना, पहली रेजोनेंस कहां पे होगी सर, एल वन लेंथ पे हो गई। देखो बेटा, ये जो पानी का जो ये नीचे लेवल है ना, ये एक तरह से किसकी तरह कर रहा है, क्लोज की तरह एक्ट कर रहा है, क्लोज एंड की तरह, और ऊपर तो हवा है तो ओपन एंड है, तो एक तरह से क्लोज एंड की तरह एक्ट कर रहा है। तो ये जो चीज है, इतना पोर्शन, ये एक तरह से किसकी तरह एक्ट कर रहा है, इसकी तरह तो एक्ट कर रहा है, क्लोज organ pipe की तरह। नीचे तो पानी भरा, उससे कोई लेना देना नहीं है, अपने को बस इतना देखना, इतना सा पोर्शन, इतना पोर्शन एक क्लोज organ pipe की तरह एक्ट कर रहा है ना, तो ये जो पानी है नीचे वो एक तरह से क्लोज एंड की तरह एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो जब आप पानी का लेवल क्या कर रहे थे, लगातार जब कम कर रहे थे, ठीक है ना, तो अपने को एल वन लेंथ पर जाके अपने पास बेसिक लूप बना, ठीक है ना, एल वन लेंथ पर जाके एक बेसिक लूप बना और इसकी फ्रिक्वेंसी और अपने पास जो ट्यूनिंग फोर्क है उसकी फ्रिक्वेंसी मैच कर गई, ठीक है ना, फ्रिक्वेंसी मैच कर गई। तो sir V upon four L one हो गया। फिर आपको तसल्ली नहीं हुई, आपने और पानी का लेवल कम किया, समझो ट्यूनिंग फोर्क की फ्रीक्वेंसी एफ है, तो F is equal to four V L one, ठीक है ना, ये रेजोनेंस हो गई, ठीक है ना, रेजोनेंस हो गई। तो फ्रीक्वेंसी ट्यूनिंग फोर्क की और ये जो अपने पास बेसिक लूप है उसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर गई, ठीक है। अब आपको चैन नहीं मिला तो आपने क्या किया, और पानी का लेवल कम किया सर, और पानी का लेवल कम किया। फिर बताओ नेक्स्ट रेजोनेंस कब होगी अपने पास सर, नेक्स्ट रेजोनेंस कब होगी सर, नेक्स्ट रेजोनेंस अपने पास होगी कब, जब अपने पास क्या बनेगा सर, इस टाइप का बनेगा अपने पास। लेंथ क्या हो जाएगी सर, लेंथ मान लेते हैं कुछ एल टू। जब अपने पास थर्ड हार्मोनिक की स्टेशनरी वेव बनेगी तब होगा ना अपने पास, लेंथ मान लेते हैं कितनी, एल टू। अब एल टू लेंथ पर जाके क्या हो रहा है अपने पास, क्या हो रहा है, रेजोनेंस हो रहा है। तो जो नेक्स्ट रेजोनेंस हो रहा है, ठीक है ना, नेक्स्ट रेजोनेंस हो रहा है वो कितनी लेंथ पर हो रहा है सर, एल टू लेंथ पर हो रहा है। तो फ्रीक्वेंसी कितनी निकल के आएगी sir, three V by four L two. समझ आ गई बात, ठीक है। तो ये था अपने पास फर्स्ट रेजोनेंस, ये हो गया सेकंड रेजोनेंस, ठीक है ना। तो कंसेक्यूटिव रेजोनेंस हो रहे हैं कंसेक्यूटिव फ्रीक्वेंसी से, तो ये तो हो गया फर्स्ट रेजोनेंस।
ये हो गया अपने पास सेकंड रेजोनेंस। नेक्स्ट कब आएगा सर? नेक्स्ट कब आएगा? और पानी के लेवल को कम करो, और पानी के लेवल को कम करो। किस हार्मोनिक पे मिलेगी सर? फिफ्थ हार्मोनिक पे मिलेगी, मान लेते हैं उसकी लेंथ एल थ्री आएगी। समझ लग रही बात? तो आपको इस तरीके से अलग अलग लेंथ पर अपने पास अलग अलग हार्मोनिक्स मिल रहे हैं। एल वन लेंथ पे मिल रहा था अपने को फर्स्ट हार्मोनिक, उसके हिसाब से फ्रिक्वेंसी मैच कर गई। एल टू लेंथ पे मिल रहा था अपने को थर्ड हार्मोनिक, उसके हिसाब से फ्रिक्वेंसी मैच कर गई। तो ऐसे अपनी फ्रिक्वेंसी मैच लगातार करती चली जा रही है, तो अपने को रेजोनेंस मिलता चला जा रहा है, ठीक है ना। तो एक चीज का ध्यान देना कि सबसे पहले क्या था सर? सबसे पहले ये तो समझो पानी भरा हुआ है, सबसे पहले अपने पास ये था, ये था और अपनी फ्रीक्वेंसी मैच कर गई थी। कितनी लेंथ पे थे? अरे भाई बन जा। सबसे पहले अपने पास एल वन लेंथ पे हुआ, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाला हुआ अपने पास किस लेंथ पे हुआ सर? नेक्स्ट वाला हुआ अपने पास एल टू लेंथ पे हुआ, ठीक है ना, इस टाइप से बना था, ठीक है, एल टू लेंथ पे, एल टू लेंथ पे रेजोनेंस हुई। फिर नेक्स्ट रेजोनेंस किस पे हुई सर? नेक्स्ट रेजोनेंस हुई अपने पास इस तरीके से, मान लो एल थ्री लेंथ पे हुई अपने पास। तो अपने पास जब आप लेंथ चेंज करते जा रहे हो, ठीक है ना, तो अपने पास रेजोनेंस होती चली जा रही है भाई, रेजोनेंस लगातार होती चली जा रही है, रेजोनेंस लगातार होती चली जा रही है सर, ठीक है ना। पहले एल वन लेंथ पे हुई, फिर एल टू लेंथ पे, फिर एल थ्री लेंथ पे हुई। तो एल वन लेंथ पे जो रेजोनेंस हुई, एल वन लेंथ पे जो रेजोनेंस हुई, तो एल वन को क्या लिखूंगा सर मैं? एल वन तो बहुत आसान है सर, एल वन को क्या लिख सकता हूं मैं लैम्डा के टर्म्स में? सर ये तो एंटी नोड है और ये क्या है, नोड है। एंटी नोड और नोड के बीच की दूरी सर कितनी होती है? लैम्डा बाय फोर होती है। बहुत आसान है सर। यहां पर ये तो एंटी नोड है, ये नोड है और ये भी नोड है, दो नोड के बीच की दूरी lambda by two, node anti node के बीच की दूरी सर लैम्डा बाय फोर, ये हो गई एल टू के बराबर, तो एल टू की वैल्यू कितनी आ गई, three lambda by four. Similarly यहां पर देखोगे सर ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है और ये तो एंटी नोड है, तो sir node node lambda by two, node node lambda by two, node anti node लैम्डा बाई फोर, तो ये हो गया एल थ्री। तो एल थ्री कितना आ गया सर, फाइव लैम्डा बाई फोर। तो मैं अगर आपसे सिंपल सी चीज पूछूं क्या कि सर जो रेशियो आ रही है अपने पास लेंथ की जिसपे रेजोनेंस हो रही है, जो रेशियो आ रही है लेंथ की जिसपे रेजोनेंस हो रही है वो क्या क्या है सर, वो भी ऑड नंबर ही है, L one is to L two is to L three. वो लेंथ जिसपे क्या हो रही है अपने पास, वो लेंथ जिसपे क्या हो रही है अपने पास रेजोनेंस हो रही है, वो क्या आ रही है, ऑड नंबर आ रही है। L one is to L two is to L three is to L four, वो क्या आ रही है एक तरह से वन इज टू थ्री। देखो एल वन किसके बराबर है, लैम्डा बाई फोर के, एल टू किसके बराबर है, three lambda by four, L three किसके बराबर है, फाइव लैम्डा बाई फोर, तो one is to three is to five इस टाइप से आ रही है। ये भी क्या है अपने पास ऑड नंबर ही है, ठीक है। तो वो लेंथ जिसपे क्या हो रही है अपने पास रेजोनेंस आ रही है, वो भी क्या है अपने पास ऑड नंबर है, ठीक है। तो देखो ये वाला क्वेश्चन करते हैं। The number of oscillation, the number of possible natural oscillations of air column. Obvious सी बात है, स्टेशनरी वेव्स हम लोग किस पे बना रहे हैं, एयर कॉलम में बना रहे हैं, तो एयर कॉलम की ही बात करेंगे, एयर में ही बना रहे हैं ना हम लोग, भले वो पाइप के अंदर, पाइप के अंदर भी तो क्या है एयर प्रेजेंट है ना। हम लोग क्या कर रहे हैं, ये पाइप है अपने पास, organ pipe, ये एयर है ना यहाँ पे, इसी में तो बना रहे हैं हम लोग जो भी बना रहे हैं, ठीक है। तो पूछा है the number of possible natural oscillations of air column in the pipe close at one end of length, यानी कि जो पाइप है अपने पास वो क्या है, एक एंड से क्या है क्लोज है, ऑफ लेंथ 85 सेंटीमीटर। लेंथ कितनी है सर, 85 सेंटीमीटर है। Whose frequency lie below 1250 hertz are. देखो बेटा, हम लोग कितनी नेचुरल ऑसिलेशंस बना सकते हैं, यानी कि हम लोग कितनी नेचुरल ऑसिलेशंस का मतलब हार्मोनिक्स, बेसिकली कितने नंबर ऑफ हार्मोनिक्स बना सकते हैं हम लोग, कितने नंबर ऑफ पॉसिबल हार्मोनिक्स बना सकते हैं। पूछा क्या जा रहा है, कितने नंबर ऑफ पॉसिबल हार्मोनिक्स बना सकते हैं, ठीक है ना, कितने नंबर ऑफ पॉसिबल ऑसिलेशंस यानी कि हार्मोनिक्स बना सकते हैं हम लोग, किस फ्रीक्वेंसी में, 1250 फ्रीक्वेंसी के अंदर। जब फ्रीक्वेंसी क्या हो अपने पास 1250 हर्ट्ज हो, तो इस फ्रीक्वेंसी के अंदर हम लोग कितने हार्मोनिक्स बना सकते हैं, ठीक है ना। देखो भाई साहब सुनो मेरी बात, कैसे करोगे इस टाइप के सवाल को। देखो अपने को क्या क्या दे रखा है, अपने को दे रखा भाई कि सर जो Speed of Sound है वो 340 है। तो ऐसा करते हैं जो सबसे पहली, तो ये तो देख लेते हैं जो बेसिक वाला है उसके लिए फ्रीक्वेंसी कितनी आ रही है। सर बेसिक वाला है उसके लिए फ्रीक्वेंसी आ रही है, जो बेसिक वाला है उसके लिए फ्रीक्वेंसी एफ वन मान लेते हैं, ठीक है ना, वो आ रही है अपने पास कितनी आ रही है सर, होती तो वी बाई फोर एल होती है। वी कितना है सर 340 वन फोर, लेंथ कितनी है सर 85 सेंटीमीटर, 85 सेंटीमीटर, तो मीटर में करोगे तो ऊपर 100 कर दोगे, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? तो मैं मोबाइल से कैलकुलेशन कर लेता हूं, मैं नहीं कर रहा बैठ के। तो 340 डिवाइडेड बाय 85, ठीक है ना। तो ये आंसर कितना आ रहा है अपने पास, ये आ रहा है अपने पास 340 डिवाइडेड बाय 85, ये आ रहा है अपने पास कितना, 4। तो ये आ गया अपने पास 100, 100 हर्ट्ज। अब बताओ 1250 हर्ट्ज के अंदर तो 100 हर्ट्ज आ रहा है, यानी कि अपने को, अपने को कितने हार्मोनिक्स बताने हैं, अपने को वो हार्मोनिक्स बताने हैं जो कि इस फ्रीक्वेंसी के अंदर आ रहे हैं। तो सर जो फर्स्ट हार्मोनिक है अपने पास, ये तो फर्स्ट हार्मोनिक लिखा मैंने, वो तो आता है ना, वो तो 1250 के अंदर ही आ रहा है, ठीक है ना। अगर सर फर्स्ट हार्मोनिक है 100 हर्ट्ज, हमको पता है, याद करो मैंने आपको फ्रीक्वेंसी बताई थी, जो फ्रीक्वेंसी की रेशियो होती है अपने पास, जो फ्रीक्वेंसी की रेशियो होती है अपने पास क्लोज organ pipe में, वो क्या होती है, one is to three is to five is to seven. यानी कि अगर पहला वाला है एक्स तो दूसरा वाला कितना हो जाएगा सर, थ्री एक्स, तीसरा क्या हो जाएगा अपने पास सर, फाइव एक्स, चौथा क्या हो जाएगा अपने पास सर, सेवन एक्स। यानी पहली फ्रीक्वेंसी अगर एक्स है तो दूसरी थ्री एक्स हो जाएगी, तीसरी फाइव एक्स, सेवन एक्स। तो सर एफ वन है अगर हंड्रेड तो एफ टू कितना हो जाएगा सर, थ्री हंड्रेड, एफ थ्री कितना हो जाएगा सर, फाइव हंड्रेड, अभी भी वन टू फाइव जीरो से कम है। एफ फोर कितना हो जाएगा सर, सेवन हंड्रेड, एफ फाइव कितना हो जाएगा सर, हो जाएगा अपने पास नाइन हंड्रेड, एफ सिक्स कितना हो जाएगा सर, एफ सिक्स हो जाएगा अपने पास इलेवन हंड्रेड, और एफ सेवन कितना हो जाएगा सर, थर्टीन हंड्रेड। तो बेटा हमें तो वन टू फाइव जीरो के अंदर अंदर चाहिए थे ना सारी फ्रीक्वेंसी, ये तो देखो वन टू फाइव जीरो से ऊपर टाप गई, यानी कि जो अपने पास थर्टींथ हार्मोनिक होगा, जो थर्टींथ हार्मोनिक होगा वो इंक्लूड हम लोग नहीं करेंगे। समझ लग रही है, थर्टींथ हार्मोनिक को हम लोग इंक्लूड नहीं करेंगे। बेटा ये तो फर्स्ट हार्मोनिक की है भाई साहब फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना। ये थ्री हंड्रेड किसकी आई है, थर्ड हार्मोनिक की होगी। ये किसकी होगी सर, फिफ्थ हार्मोनिक की, ये सेवंथ हार्मोनिक की, ये नाइन्थ हार्मोनिक की, ये इलेवेंथ हार्मोनिक की। थर्ड हार्मोनिक इंक्लूड नहीं करेंगे। तो अपने पास एक दो तीन चार पांच छह, आंसर कितना आ जाएगा अपने पास, सिक्स। समझ लग रही है बात, ठीक है, ठीक है भाई साहब। नेक्स्ट देखो।
देखो, the two nearest harmonics of a tube closed at one end open at other end are 220 and 260 hertz. What is the fundamental frequency of the system? अपने को फंडामेंटल बतानी है। वो बोल रहा था two nearest harmonics of a tube closed at one end and open at other end. समझो एक ट्यूब है अपने पास, एक एंड से खुला हुआ है, एक एंड से बंद है। तो बोल रहा है कि जो दो नियरेस्ट अपने पास हार्मोनिक्स है उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है अपने पास, 220 एंड 260। नियरेस्ट का मतलब एक के बाद एक कंसेक्यूटिव। जैसे थर्ड के बाद क्या आता है, फिफ्थ आता है, फिफ्थ के बाद क्या आता है, सेवंथ आता है, सेवंथ के बाद क्या आता है, नाइन्थ आता है। तो ये ऐसा भी हो सकता है ये थर्ड हो ये फिफ्थ हो, ऐसा भी हो सकता है ये सेवंथ हो ये नाइन्थ हो, ऐसा भी हो सकता है ये सर, अ, नाइन्थ हो ये इलेवंथ भी, ऐसा भी हो सकता है ये फिफ्टी सेवन हो ये फिफ्टी नाइन हो, कंसेक्यूटिव, ठीक है ना, नियरेस्ट, ठीक है। अब हमको नहीं पता सर ये वाली और ये वाली कौन सी है, लेकिन हमको पता है कि सर जो रेशियोज आती हैं वो तो ऑड में आती है, देख लेते हैं। Two twenty is to two sixty, zero से जीरो गया, ये गया इलेवन, ये गया थर्टीन। तो सर ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, ये क्या है, थर्टींथ हार्मोनिक है, ये इलेवेंथ हार्मोनिक है, ये थर्टींथ हार्मोनिक है, इस टाइप से बिल्कुल इलेवेंथ हार्मोनिक है एक, थर्टींथ हार्मोनिक है। तो उसने पूछा what is the fundamental frequency, अपने से क्या पूछी जा रही है सर, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी पूछी जा रही है। देखो सर इलेवेंथ हार्मोनिक किसके बराबर है, 220 के बराबर, यानी कि eleven V by four L किसके बराबर है सर, 220 के बराबर है। तो we by four L किसके बराबर हो जाएगा sir, V by four L बराबर हो जाएगा अपने पास 20 के बराबर। अरे भाई साहब we by four L ही तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, ये तो फंडामेंटल होती है जिसको फर्स्ट हार्मोनिक बोलते हो, ये तो पूछी है, यही तो फंडामेंटल होती है, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है। कौन सा कितना आ जाएगा अपने पास, 20 हर्ट्ज आ जाएगा। An air column closed at one end and open at other resonates with a tuning fork when the smallest length of the column is 50 centimeter. The next larger length of the column resonating with the same tuning fork is. देखो क्या बोल रहा है भाई साहब, क्या बोल रहा है कि एक अपने पास एयर कॉलम है, ठीक है, उसको जब ट्यूनिंग फोर्क से बजाया गया, ठीक है ना, ठीक है, एक अपने पास क्या है, एयर कॉलम है, यानी कि ये जो सारा काम है क्योंकि रेजोनेटिंग वाला काम है, लेंथ पूछी हुई है, तो एक तरह समझो रेजोनेटिंग कॉलम में ही हो रहा सारा कुछ, ठीक है। तो हो क्या रहा है कि अपने पास जो एक रेजोनेटिंग लेंथ है अपने पास, वो क्या है अपने पास 50 सेंटीमीटर, यानी कि इसकी रेजोनेंस हो चुकी है किससे, ट्यूनिंग फोर्क के साथ। अब वो पूछ रहा है अब वो पूछ रहा है कि नेक्स्ट लार्जर लेंथ क्या होगी कॉलम की। अब उसने बोला कि an air column closed at one end open at other resonates with the tuning fork when the smallest length of the column is 50 centimetre. बेटा अगर ये वाली जो लेंथ है ये स्मॉलेस्ट है, ये वाली लेंथ क्या है, स्मॉलेस्ट है, तो यहाँ पर क्या बन रहा होगा, यही तो बन रहा होगा, इससे अलावा तो और कुछ बन ही नहीं सकता। समझ लग रही बात? जो बन रहा होगा वो यहाँ पर यही तो बन रहा होगा, इसके अलावा तो और कुछ बन नहीं सकता ना। फंडामेंटली तो बन रहा होगा, बेसिक लूप बन रहा होगा अपने पास। उसने क्या बोला, an air column closed at one end and open at other resonance with an air column. ये ये जो जहां पे ये स्टेशनरी वेव बनती है ये कौन सा कॉलम होता है सर? ये एयर कॉलम। नीचे समझो मैंने पानी डाल दिया ताकि बंद कर दूं दूसरे एंड से, ठीक है ना, समझ लग रही बात, ठीक है। तो an air column closed at one end and open at other, an air column, ये एयर कॉलम हो गया, क्लोज एट वन एंड, एक एंड से क्लोज है यानी पानी से, एंड ऊपर ऊपर से खुला हुआ है, resonates with a tuning fork when the smallest length of the column is 50 centimeter। यानी स्मॉलेस्ट लेंथ अगर 50 सेंटीमीटर तो ये तो पक्का क्या होगा अपने पास, ऐसी शेप बनेगी, ठीक। The next larger length of the column, बताओ नेक्स्ट लार्जर लेंथ क्या होगी सर? नेक्स्ट लार्जर लेंथ तो यही वाली होगी, नेक्स्ट उसके बाद तुरंत वाली। सबको आ भी गया होगा आंसर, मुझे पता है। नेक्स्ट जो लार्जर लेंथ होगी वो तो अगर मैं इसको L1 बोल रहा हूं तो अपने पास नेक्स्ट क्या होगी सर? यही वाली होगी, नेक्स्ट वाली यही वाली, L2 होगी। सर L2 क्या होगी? अपने को पता है कि L1 is to L2 is to L3, ये किसमें आती है, one is to three is to five, odd number की रेशियो में। अगर L1 50 है तो L2 कितना होगा, थ्री टाइम्स होगा ना, तो डेढ़ सौ सेंटीमीटर। तो जो नेक्स्ट लार्जर रेजोनेंस वाली होगी अपने पास लेंथ, जो नेक्स्ट लार्जर रेजोनेंस वाली अपने पास होगी वो क्या होगी, डेढ़ सौ सेंटीमीटर वाली होगी लेंथ, ठीक है, एयर कॉलम की, ठीक है। तो याद रखना कि ये जो चीज मैंने बताई है इसमें ये जो चीज होती है अपने पास, आपके लिए बना देता हूं। जैसे यहां पे पानी भरा हुआ है, ये रेजोनेटिंग कॉलम है, यहाँ पे कुछ बन रहा है अपने पास, समझो इस टाइप से। तो ये जो इलाका होता है ना, ये इलाका, ये वाला इलाका, ये इलाका, इसे कहते हैं एयर कॉलम। एयर में बन रही है अपने पास। और नीचे क्या है अपने पास, वाटर कॉलम है, इसे वाटर कॉलम बोलते हैं। तो ये जो लेंथ होती है ना अपने पास, जो भी लेंथ होती है, ये वाली लेंथ, ये अपने पास एयर कॉलम की लेंथ होती है बेटा, ठीक है ना। इट is clear है कि नहीं? अब नेक्स्ट देखो और क्या पूछा जा सकता है अपने से। अपने को कभी कभी क्या देगा वो, कि अपने को वो सक्सेसिव लेंथ दे देगा कि सर एक के बाद एक लेंथ जिस पे रेजोनेंस हो रही है वो दे देगा, ठीक है ना। समझो एक रेजोनेंट की जो लेंथ है वो अपने पास समझो ये है सर, ये समझो एक ये लेंथ अपने पास रेजोनेंस की, ठीक है ना, इसको एल मान लेते हैं। नेक्स्ट जो लेंथ दे देगा वो अपने को रेजोनेंस की, ये सक्सेसिव देगा, नेक्स्ट दे देगा सर, इसके बाद नेक्स्ट वाली क्या होगी सर? ये तो एक तरह से कौन सा है, एक दो तीन, ठीक है ना, ये फिफ्थ हार्मोनिक वाला है। नेक्स्ट क्या आ जाएगा अपने पास सर, सेवंथ हार्मोनिक, ठीक है ना, इस टाइप से। इतनी चीज क्लियर है? तो इसको मैं बोल देता हूं क्या, एल डैश। तो L and L dash are successive lengths, successive resonance length, यानी एक के बाद एक वो लेंथ जिन पे रेजोनेंस हो रही है वो क्या है अपने पास, एल एंड एल डैश है बेटा, ठीक है ना। इतनी चीज क्लियर है? कुछ भी हो सकती है बेटा, जैसे मैंने यहां पे आपको ऐसा दिखा दिया, ऐसा दिखा दिया, क्या पता एक फंडामेंटल होता, दूसरा वाला थर्ड होता, फिफ्टी सेवंथ होता, फिफ्टी नाइन्थ होता, कुछ भी हो सकता था ना हार्मोनिक, ठीक है। यहां पे तो मैंने आपको क्या दिखाया है, ये किसका हार्मोनिक है सर, ये फिफ्थ हार्मोनिक है, ये सेवंथ हार्मोनिक। मैंने तो आपको फिफ्थ और सेवंथ एक एग्जाम्पल के तौर पर दिखा दिया, ठीक है ना। तो अपन से क्या पूछा जाता है कि सर अगर ट्यूनिंग फोर्क है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है अपने पास, एफ है, तो Speed of Sound क्या होगी, Speed of Sound. तो जो Speed of Sound होती है यानी कि वी, वो होता है two times frequency L dash minus L. L dash और एल क्या है अपने पास, सक्सेसिव रेजोनेटिंग लेंथ है अपने पास, ठीक है ना, सक्सेसिव रेजोनेंस लेंथ है अपने पास, उनका डिफरेंस ले लेना, उसको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देना, टू टाइम्स कर देना, Speed of Sound आ जाएगी डायरेक्ट। आपको ये याद करना है, आपको इसकी डेरिवेशन पे नहीं जाना, कोई भी काम की नहीं है, ठीक है। इतनी चीज क्लियर है? तो देखो सवाल देखो भाई साहब, सवाल क्या है, सवाल है अपने पास a tuning fork with frequency 800 hertz, frequency कितनी दे रखी है 800 hertz, produces resonance in a resonance column tube with upper end open and lower end closed, obvious सी बात है, by water surface. Successive resonance are observed at length, इस पे इस पे इस पे जो सक्सेसिव लेंथ मिल रही है वो कौन कौन सी, 9.75 है, 31.25 है और 52.75 है, ठीक है ना। यानी कि ये एक तरह से अगर मैं इसको एल बोल लूं तो ये एल डैश है और ये क्या है, एल डबल डैश है, यानी कि सक्सेसिव लेंथ है। तो किन्हीं भी दो को ले लो, चाहे 9.75 और 31.25 को ले लो, चाहे इसको इसको ले लो। तो जो पूछा क्या गया सवाल में, the speed of sound in air, तो वी क्या हो जाएगा अपने पास टू इंटू एफ, इन दोनों को लेते हैं एल डैश माइनस एल, चाहे आप L double dash minus L dash करोगे तो भी आंसर सेम ही आएगा, ठीक है ना। एल डैश माइनस एल, तो टू, फ्रीक्वेंसी कितनी सर 800 एल डैश कितना है, 31.25 माइनस 9.75 वी, तो ये हो जाएगा 1600। और 31.25 में से 9.75 गए तो कितना है, पाँच, पाँच गया जीरो, बारह में से सात, हम्म, पाँच, 21.5, ठीक है ना। और सर ये तो अपने पास किसमें दे रखी है, 31.25 और 9.75, ये अपने को सेंटीमीटर में दे रखी है, तो मीटर में भी तो करना है, तो डिवाइडेड बाय क्या कर दो, 100 कर दो। भाई दोनों का डिफरेंस सेंटीमीटर में आया ना, अपने को तो आंसर मीटर में चाहिए, तो डिवाइडेड बाय 100 कर दिया, तो ये सही चला गया। बाकी इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आता है 344 मीटर पर सेकंड। समझ लग रही बात, 344 मीटर पर सेकंड। बेटा ऐसा नहीं इसको कन्वेंशनल मेथड से सॉल्व नहीं कर सकते, इसको कन्वेंशनल मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो, लेकिन लंबा जाएगा, अच्छा खासा एक, एक पन्ना भर जाएगा। तो बेस्ट है कि मैंने आपको जो ट्रिक बताई आप उस ट्रिक से करो। दिस इज ट्रिक बेसिकली, ठीक है ना, ये ट्रिक है, इस मेथड से करो आप। ये क्या है, एक तरह से ट्रिक है। आप कन्वेंशनल मेथड से भी कर सकते हो, रेशियो लेके, अपने को पता ना, इसकी रेशियो, इसकी रेशियो, इसकी रेशियो, इन सबसे भी आप कर सकते हो ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो भाई साहब, नेक्स्ट क्या है अपने पास, A tuning fork is used to produce resonance in a glass tube. The length of the air column in this tube can be adjusted by a variable piston. वही चीज है, कॉलम जैसे ही अपने पास resonating column. At room temperature of 27 degree Celsius, two successive resonance are produced at 20 centimeter and 73 centimeter. यानी कि L dash अपने पास 73 centimeter, L है अपने पास 20 centimeter length. If the frequency of the tuning fork की फ्रीक्वेंसी दे रखी है 320 हर्ट्ज, तो बताओ वेलोसिटी ऑफ साउंड क्या होगी। अरे लो, V क्या हो जाएगी अपने पास, 2f into L dash minus L। Frequency कितनी है सर, फ्रीक्वेंसी है अपने पास 320, L डैश कितना है सर 73 माइनस 20, ये तो सेंटीमीटर में है, इसको क्या करोगे आप 100 से डिवाइड कर दोगे तो मीटर में हो जाएगा अपने पास। तो देखो आंसर कितना आ रहा है, ये आ जाएगा जीरो टू टू फोर थ्री टू सिक्स, सिक्स फोर्टी इंटू ये आ जाएगा अपने पास कितना 53/100, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो चला गया, तो 64 इंटू फिफ्टी थ्री, ठीक है ना, 64 into fifty three divided by 10, तो 339.2, यानी कि आंसर कितना आ रहा है अप्रोक्सीमेटली 339 आ रहा है।
इस टाइप से आप कर सकते हो डायरेक्ट ये ट्रिक लगा कर। समझ लग रही है बात? घर पे कन्वेंशनल मेथड से भी ट्राई करना, घर पे सिखाया ना कैसे रेशियो लेके कराया ना हमने, L one is to L two is to L three, जितनी भी रेशियोज होंगी वो सारी ऑड नंबर में तो आएंगी ना अपने पास। बेटा जितनी भी अपने पास सक्सेसिव लेंथ जिस पे रेजोनेंस हो रही है उन सबकी जो रेशियो आएगी वो ऑड नंबर पे तो आएंगी ना, बताया था ना, ऑड नंबर पे तो आएंगी, जो सक्सेसिव होंगी वो सारी ऑड नंबर पे ही तो आएंगी। उससे करके देखना लंबा पड़ता है लेकिन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं बेस्ट बताऊं, जब भी वाला सवाल आए आप ये लगाओ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, ओपन organ pipe पढ़ेंगे और बाकी करेंगे। आज के लिए इतना करते हैं क्योंकि पहले lecture काफी बड़ा हो गया है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। तुम लोग वैसे जान निकल जाते हो कि सर इतना सारा पढ़ा देते हैं, लेकिन मैं बेटा मैं जो पढ़ा रहा हूँ ना वो खोल खोल के एकदम डीप में पढ़ा रहा हूँ बढ़िया तरीके से, ताकि आपको इधर उधर जाने की जरूरत ना पड़े। मैं बता रहा हूँ बेटा, अच्छे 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 बच्चे क्या करते हैं कि ये वाला Chapter एंड में आते आते थक जाते हैं, क्योंकि इलेवंथ पूरी पढ़ चुके होते हैं, एंड में आके थक जाते हैं और ऐसे निकाल देते हैं इस Chapter को। लेकिन इस Chapter की वेटेज अच्छी खासी, तीन से चार सवाल आते हैं और चुनिंदा टॉपिक से ही आते हैं, फॉर्मूले आपको याद हो तो और हो जाते हैं, ठीक है ना। तो मैंने आपको बताया ना, मैंने आपको खुद बता दिया कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जो जो इंपॉर्टेंट है मैं खुद बताते चल रहा हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए अपना ध्यान रख लीजिए, अपने घर वालों का ध्यान रख लीजिए, बाय बाय।